खूबसूरत से छात्रों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने channel Quick Tricks By Sahil Sir पर। और मैं आप सभी से चाहूंगा, जिस तरह से हम हमेशा से तैयारी करते आए हैं उससे बेटर तैयारी हम इस बार करेंगे। बेटर का मतलब और भी बेहतर चीजें और भी बेहतर प्रश्न जो पेपर में आने वाले हैं। ये जो क्लास है टोटली डेडिकेटेड है All Railway Exam। अब चाहे आप तैयारी कर रहे हो असिस्टेंट लोको पायलट की, चाहे आप तैयारी कर रहे हो आरपीएफ की, चाहे आप तैयारी कर रहे हो जूनियर इंजीनियर की, या आने वाले ग्रुप डी की, या किसी अन्य एग्जाम जैसे कि एमटीएस, जैसे कि सीपीओ, जैसे कि स्टेट के कोई भी एग्जाम्स, उन सभी के लिए ये catch the math शुरुआत हो रही है आप लोगों के साथ। और मैं चाहूंगा कि उसे मिलेगा उतना ही प्यार जितना आपने हमेशा से दिया है। मैं आपको यही कहूंगा कि प्रश्न बड़े ही शानदार तरीके से किए जाएंगे, कराए जाएंगे। बेसिक्स के लिए मैंने आपको कोर्स भी लॉन्च कर दिया है। बेसिक्स के लिए मैंने आपका कोर्स भी लॉन्च कर दिया है मात्र पांच सौ निन्यानवे रुपए में एक साल की वैलिडिटी के साथ में। ये सिस्टम है एजुकेशन को अफोर्डेबल बनाने का। और मैं आप सभी लोगों से ये दावे के साथ कह सकता हूं, मैं आपका अध्यापक हूं, आप मुझे कुछ मानते हैं तो मैं आपको ये विश्वास दिला रहा हूं कि आप मैथ की टेंशन छोड़ दीजिए, अभी से ही तैयारी करना शुरू करिए मेरे उस कोर्स के साथ जो कि मैंने कैरियर will पर लॉन्च किया है। पांच तारीख से शुरू होगा, लेकिन आज अगर आप ले लोगे ना उस ऐप पर जाकर तो फाइव नाइनटी नाइन रुपीज का ही पड़ेगा। केवल फाइव नाइनटी नाइन रुपीज, एक साल पूरी गणित चैप्टर वाइज तरीके से सब कुछ मिलने वाला है। यहां हम PRACTICE करने वाले हैं। सिंपल तरीका है और उम्मीद करूंगा कि इससे कम की आप उम्मीद ना करें। ये सबसे कम मैंने आप लोगों के लिए रखा है जिससे मैं आप सभी को पढ़ा सकूं। सभी का मतलब हर एक बच्चा। और आप लोग इस फाइव नाइनटी नाइन के चक्कर में मत पड़ना, मतलब आप ये सोचेंगे बाद में ले लूंगा, नहीं, अभी का मतलब अभी, फिर छह महीने बाद नया आएगा, है ना। तो इसलिए मैं कह रहा हूं कि पहले दिन से जुड़ना, को कहीं से भी अरेंज कर लो, कहीं से भी अरेंज कर लो, फाइव नाइनटी नाइन रुपी एक साल के लिए वैलिडिटी मिल रही है। आपको टेंशन क्या है मेरे को ये बताओ, बस आप पढ़ना मेरे कहने पर, अगर आप कुछ सुनते हो मेरी बात तो। चलो आगे मैं अगर चालू करता हूं तो नए पैटर्न पर आधारित प्रश्न होंगे। डेली ग्यारह बजे लाइव होगा, डेली ग्यारह बजे फिक्स टाइम पर आ जाना और धमाके के साथ क्वेश्चन करने वाले हैं और आप सभी को मजा आएगा। ये जीके की बुक है, जरूर ऑर्डर कर लेना, हिंदी इंग्लिश दोनों लैंग्वेज में है। मैथ की ये बुक आने वाली है कमिंग सून, बीस बीस दिन में आ जाएगी, है ना, जिसमें सभी एग्जाम्स के लिए है ना, ALP, technician, RPF, JE, NTPC, group D सभी के लिए, ठीक है। ये जीके की बुक अमेजॉन फ्लिपकार्ट पर अभी मिल रही है, आप इसे ऑर्डर कर सकते हैं। ये कैरियर will पर बैच आ चुका है, रजिस्ट्रेशन स्टार्ट हो चुके हैं, पांच तारीख तक सात बजे तक रजिस्ट्रेशन है, फाइव नाइनटी नाइन का मिलेगा, पहले ही जुड़ जाओ, क्योंकि आपको मैंने एक चीज और बताई है, जो बच्चे जुड़ रहे हैं ना, मैं उनको एक और चीज कहना चाहता हूं, इस बैच में मात्र फाइव नाइनटी नाइन का है, ये सभी एग्जाम्स के लिए यूजफुल है, ALP, CBT one, CBT two, RPF, TTE, group D, NTPC, RPF सबके लिए है ना, मतलब railway के सभी एग्जाम्स और अदर एग्जाम्स के लिए भी है। हाँ, सब बढ़िया पढ़े, बढ़िया तरीके से पढ़ाई करना, मैं गारंटी दे रहा हूं आपको मजा आ जाएगा। छोड़ना नहीं है ये बैच, किसी भी कीमत पर नहीं छोड़ना। और फाइव नाइनटी नाइन में डेढ़ घंटे डेली क्लास होगी, और वो पता है क्या होगा, ये मैंने पूरी प्लानिंग सेट करी थी, नौ बजे सुबह नौ बजे से पढ़ना शुरू करेंगे, साढ़े दस और फिर ग्यारह बजे catch The Math. कैसी लगी प्लानिंग प्लीज मुझे बताएं आप, प्लीज मुझे बताएं कैसी लगी पूरी की पूरी प्लानिंग। शानदार तरीके से तैयारी करने वाले हैं, फाइव नाइनटी नाइन रुपीज में कैरियरविल ऐप पर मिल रहा है, अभी जाकर ले लेना। और अपनी एक नोटबुक भी खरीद लाना, आज एक नोटबुक खरीद लाना, उस पर पूरा सिलेबस मैंने वहां डाल दिया है, उसके नोट कर लेना, ठीक है। चलिए अब आपके लिए मोटिवेशनल क्वेट है कि इस दुनिया में कुछ भी इंपॉसिबल नहीं है, कुछ भी इंपॉसिबल नहीं है, बस हमारा डर उसे इंपॉसिबल बना देता है। आप लोगों को लगता है कि आपकी मैथ वीक है, मैं मैथ कैसे करूंगा, मेरी मैथ कमजोर है, हाय राम हाय तौबा, इन सभी चीजों के बाद में आप लोग डर जाते हो। और डरने के मतलब ये होता है कि आप बस ऑप्शंस ढूंढते हो, अरे यार इस टीचर से कर लूंगा क्या, इस भाई कहीं नहीं भटकना, आपके सामने जो है वो सबसे बेस्ट है इस दुनिया का, सबसे बेस्ट। मैं जी जान लगा दूंगा, लेकिन catch The Math करना है और वो फाउंडेशन लेना है, काम खत्म, काम खत्म पूरे साल भर का। और बताओ आप, ये फ्री क्लास रहेगी यूट्यूब पर हमेशा, ठीक है मेरे दोस्तों। और फाइव नाइनटी नाइन आपको देना है, बढ़िया पढ़ाऊंगा, बोर्ड पे पढ़ाऊंगा, ठीक है भाई। चलिएगा स्टार्ट करते हैं, हाँ आइएगा स्टार्ट करते हैं। पहला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर है, आप लोगों से नहीं बने परेशान मत होना, मेरा काम आपको सिखाना है, भगाना नहीं है, समझ रहे हो। चलिए पहला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर है, तरीके से करना, लेकिन सारे ये railway ओरिएंटेड और अदर एग्जाम्स ओरिएंटेड क्वेश्चंस हैं। करो भैया, देखते हैं कौन करता है, और मेथड भी बताना। हाँ फुल बेसिक से होगा। JSM very good. Arjun Pal answer आया बी, अर्जुन पाल का, नेहा का भी आंसर आ चुका है, और विक्की ने जेएसएम मेथड बताया, वेरी गुड वेरी गुड, जिन्होंने पहचाना इस प्रश्न को। सिक्सटी फाइव पॉइंट फाइव एक स्टूडेंट का आंसर भी आया है।
बहुत बढ़िया, बहुत अच्छे, बहुत बढ़िया। चलिए कैसे करते हैं जरा देखते हैं। इस क्वेश्चन को हम एक जेएसएम मेथड आप लोगों ने मेरे से पढ़ा होगा, अगर आपको नहीं पढ़ा तो अब आप फाउंडेशन में पढ़ेंगे, शुरू से पढ़ाएंगे ना, सबको समझ में आएगा। और अभी सबको एक साथ ही जुड़ना है जिससे कि जीरो लेवल से पांच सौ निन्यानवे में पढ़ सको। अब इस क्वेश्चन पर आते हैं। साठ, पैंसठ और सत्तर छात्रों की तीन कक्षाओं का अलग अलग एवरेज है। आपको बोल रखा है साठ छात्र, पैंसठ छात्र और सत्तर छात्र। अगर ये संख्या है जो कि है वाकई में, तो आप इसका सरल अनुपात निकाल के बता दो। तो सर इसका सरल अनुपात जो आ रहा है, पांच से काटा बारह बार, पांच से काटा तेरह बार और पांच से काटा चौदह बार, बारह, तेरह और चौदह, ये इसका सरल अनुपात आ गया। एवरेज कितना आ रहा है भाई? एवरेज की अगर मैं बात करूं तो एवरेज आ रहा है साठ, एवरेज आ रहा है पैंसठ और एवरेज आ रहा है सत्तर। तो यहां हमें क्या लगाना है, जेएसएम लगाना है। कृपया करके सब समझने की कोशिश करना। जेएसएम कहता है कि इन सब में से जो छोटा है वो मान लो। तो मैंने कहा भाई साठ सबसे छोटा है तो साठ को ले लिया। आगे मैंने अगर बात करी आपसे तो मैं ये कह रहा हूं क्या साठ का आपस में कोई अंतर है क्या? नहीं है। ये कितना ज्यादा है? बोले पांच ज्यादा है सर। कितनी इकाई में? तेरह इकाई में। तो क्या मैं कह सकता हूं तेरह पंजे पैंसठ हो गया? हाँ। ये कितना ज्यादा है? दस ज्यादा है सर। कितनी इकाई में? चौदह इकाई में, तो एक सौ चालीस हो गया। हाँ बस केक कटेगी तो भाई, केक कटेगी तो सर सब में बटेगी, जो कि आ रहा है थर्टी नाइन। वेरी गुड, हो गया काम, हो गया बस। तो आपका जो आंसर आ रहा है वो साठ प्लस दो सौ पांच बटे उनतालीस। क्या आप उनतालीस का टेबल जानते हैं? मैं नहीं जानता हूं, लेकिन मैं इतना जरूर जानता हूं कि अगर ये चालीस होता ना तो ये करीबन पांच पॉइंट एक के करीब होता, ठीक है, और ये उनतालीस है तो उससे थोड़ा सा ज्यादा होगा। तो साफ साफ आंसर दिख रहा है आपको कि 65.25 हो जाएगा, इसके अलावा कोई आंसर ही नहीं बन सकता। बोले सर क्यों नहीं बन सकता, रीजन बताइए। क्योंकि जब आप इसको काटोगे तो क्या कभी ये सात बार जा सकता है क्या? आप बताओ, खुद सोचो आप, क्या ये जा सकता है क्या सात बार? पॉसिबल ही नहीं है सर, पॉसिबल ही नहीं है। सात बार जा सकता है क्या? अरे पॉसिबल ही नहीं है यार। तो इसलिए जो ये वाला है ना 5.25, क्योंकि साठ में ही तो जुड़ रहा है, तो आंसर डी होगा। आप सभी लोगों ने नहीं किया हो कोई बात नहीं, किया हो बहुत अच्छी बात है। सर फाउंडेशन बैच का ड्यूरेशन क्या होगा? छह से साढ़े छह महीने लगातार डेढ़ घंटे क्लास है ना, तो वो डेढ़ घंटे का क्लास मतलब नौ महीने का हो गया, लेकिन मैं उसको छह महीने में ही खत्म करूंगा, ठीक है ना, क्योंकि डेढ़ घंटे क्लास है और एक्स्ट्रा क्लासेस भी अगर मुझे जरूरत पड़ेगी तो मैं लगाऊंगा उसमें, है ना। अरे मेहनत कराऊंगा जोरदार, भरोसा रखना बस। हाँ वो हमेशा से रखते भी आए हो आप लोग। अगला प्रश्न ये रहा, अच्छा क्वेश्चन है, दिमाग लगाइए करके बताइए क्या आंसर आता है। आपके पास 40 सेकंड का वक्त है, एक साल की वैलिडिटी है भाई। हाँ कैरीविल में चलेगा वो, है ना, नौ से साढ़े दस।
हाँ एसएससी भी कवर हो जाएगा उसमें, सब कवर हो जाएगा डियर। चलो देखो क्वेश्चन अच्छा है। शराब से भरे हुए पीपे से तीन लीटर पानी निकाला जाता है और फिर से पानी भर दिया जाता है। आप पानी निकाल रहे हो फिर पानी भर रहे हो, है ना। तीन लीटर निकाला जाता है, मिक्सचर निकाला जा रहा है और फिर पानी भर दिया जाता है। ये क्वेश्चन है किसका, आप बता सकते हैं क्या? ये प्रश्न किस किस कॉन्सेप्ट से रिलेटेड प्रश्न है बताओ सर। ये रिप्लेसमेंट का क्वेश्चन है। ये किसका क्वेश्चन है मेरे दोस्तों? ये रिप्लेसमेंट का क्वेश्चन है। हाँ, और आपको बता दिया मैंने कि एक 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 बार और किया जाता है, तो ये ऑपरेशन कितनी बार किया जा रहा है? दो बार। तो क्या मैं कह सकता हूं दो अनुपात ले लूं, एक्स और वाई और एक्स और वाई, और दो अनुपात लेने के बाद में शराब की मात्रा का पानी की मात्रा से अनुपात दे रखा है। तो क्या मैं कह सकता हूं लास्ट में शराब इतनी बची और टोटल कितना है, पच्चीस है। हाँ यार ये सही है सर, क्योंकि आप जो सक्सेसिव लगा रहे हो ना वो शराब पर ही लगा रहे हो। ये टोटल शराब है और ये बची हुई शराब है, यही तो होता है कंसेप्ट। हाँ, और आपको कैसे पता ये टोटल पच्चीस है? क्योंकि इसमें पानी तो नौ है ना, और सोलह और नौ, क्योंकि मिक्सचर तो सेम ही रहेगा, चाहे आप इनिशियल ले लो चाहे फाइनल ले लो, मिक्सचर हमेशा सेम रहेगा। सोलह और नौ पच्चीस, तो इनिशियल मिक्सचर फाइनल मिक्सचर के बराबर होता है, क्योंकि ये रिप्लेसमेंट का क्वेश्चन है, प्रतिस्थापन का क्वेश्चन है ये। ठीक है मेरे दोस्तों, दोबारा से बोलता हूं कि जब आप तीन लीटर मिक्सचर निकाल रहे हो, उसकी जगह पानी मिला रहे हो और यह प्रक्रिया आप दो बार कर रहे हो, तो आप एक्स और वाई और एक्स और वाई सक्सेसिव मान सकते हो, क्योंकि रिप्लेसमेंट में सक्सेसिव लगता है। अंडरस्टैंड? चलिए, तो मैं ये कहता हूं कि यहां जो बचा हुआ भाग है शराब का वो सोलह है, तो इनिशियल पच्चीस होगा ना, क्योंकि नौ तो पानी है तो टोटल ही तो होगा। हाँ, यहां से एक्स और वाई का रेशियो कितना आ रहा है, जब आप अंडर रूट ले लेंगे क्योंकि स्क्वायर बन रहा है ना, तो ये हो जाएगा पांच और चार। तो आप मुझे बताइए कितना, कितनी इकाई निकला? एक इकाई, जो कि किसके बराबर है? तीन लीटर। यही तो निकाला था आपने इनिशियली। हाँ, तो पूछा क्या गया है आपसे, पीपे में मूल रूप से कितनी शराब होती? पंद्रह लीटर होती। बस यही बात है कि आप शुरुआत में बात करते तो शराब केवल पंद्रह लीटर होती, ए आंसर आ जाता। क्वेश्चन कैसा लगा मुझे बताएं आप।
अच्छा लग रहा है, मजा आ रहा है भाई? प्लीज हाँ या ना में जवाब दें आप, बड़ा मजा आएगा और इसी तरह से कोर्स में भी मजा आएगा। हाँ, जो आप जुड़ेंगे पांच तारीख से शुरू हो रहा है और अभी पहले अभी ले लोगे तो फाइव नाइनटी नाइन का मिलेगा आपको, है ना। चलिए तो मैं अब आगे चलता हूं अगले प्रश्न की तरफ। हाँ, वो बेस्ट सभी के लिए डियर, आप मस्त पढ़ाई करना। मैंने टेंशन नहीं देने के लिए ही पांच सौ निन्यानवे रखा है। मैं अपने हर एक बच्चे को उस बैच में देखना चाहता हूं जो किसी कारणवश पैसे की अफोर्डेबिलिटी की वजह से नहीं जुड़ पाए आज तक, और वो क्वालिटी एजुकेशन जो उन्हें मिलनी चाहिए वो नहीं मिल पाई, वो अब मिल सकती है। तो ये एक एक नया जुनून है मेरे अंदर कि आपको बेस्ट से बेस्ट पढ़ाना है, और ये टीचर खुद कह रहा है, सोचो आप। तो बस जुड़िए, मस्त रहिए। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर है, आपका समय शुरू करता हूं, ये करिए आप। देखिए कितना सही क्वेश्चन है। देखिए इकतीस लोग छत्तीस दिनों में बासठ पेड़ काट सकते हैं। तो मैंने कहा इकतीस लोग हैं, आपने फॉर्मूला पढ़ा होगा ना, वो M one D one H one upon W one बराबर M two D two H two upon W two. याद करो फॉर्मूले को, याद करो, याद आ जाएगा, तुरंत याद आ जाएगा। हाँ सर ये तो फॉर्मूला पढ़ा पढ़ा सा लग रहा है। तो क्या मैं आपसे कह सकता हूं कि यहां इकतीस लोग हैं छत्तीस दिनों में, अब पेड़ जो है ना वही काम है, बासठ पेड़ काट सकते हैं। वैसे पेड़ काटना गुनाह है, हाँ एक जीवन काट रहे हैं आप। चलिए कितने दिनों में बत्तीस लोग, बत्तीस लोग कितने दिनों में दूसरा वाले की तरफ छियानवे पेड़ काट सकते हैं। देखिए अब सॉल्व कर लीजिए आराम से। इकतीस से काटा दो बार, बत्तीस से काटा तीन बार, दो से काटा अठारह बार, और डी आ गया कितना चौवन, तो यानी कि फिफ्टी फोर डेज आंसर आ रहा है। आप सभी का सही आंसर होगा। कौन सा कंसेप्ट यहां लगा? एमडीएच यहां लगा है। कौन सा कंसेप्ट यहां लगा है? हाँ एमडीएच लगा है। ठीक है, चलिए मजा आ रहा है आप लोगों को, चलिए बहुत शानदार मजा आ रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन के लिए तैयार हैं आप? ये लीजिए अगला प्रश्न। कौन सा कंसेप्ट लगेगा मुझे बताओ। ये अनुपात डायरेक्ट लेते हैं या फिर एलसीएम लेना है मुझे नहीं पता, आप मुझे बताएंगे। आप रेगुलर PRACTICE करनी है दोस्तों, शेयर वेयर करो यार, मजा आना चाहिए। आप सभी विद्यार्थियों से एज ए सपोर्ट भी और मेहनत भी दोनों मांगता हूं मैं आपसे।
चैप्टर बेसिक से ही होगा डियर फाउंडेशन में, कोर्स के बाद क्लास के बाद रिकॉर्ड रहेगा। हाँ बिल्कुल रहेगा, सुबह लाइव चलेगा नौ से साढ़े दस पर रिकॉर्ड हो जाएगा। मैं सी आंसर देख पा रहा हूं, अन्नू के आंसर आ रहे हैं, अकुल का आंसर आ रहा है, सुमित का आंसर आ रहा है, राजन का आंसर आ रहा है, गणेश, माया, रूबी, और वाह यार इतनी तेजी से, कमॉन, बहुत बढ़िया। लेखराज वर्मा, नीरज, संदीप, शिवानी, दिव्या सोनी, राहुल, प्रतिमा, निकिता, गजब, बहुत अच्छे मेरे दोस्तों। ये देखिए आंसर सभी के सही आए हैं, लगभग अभी तक तो सब सही दे रहे हैं, कोई गलत नहीं दिया है अभी तक, है ना। चलिए आइए देखते हैं। आ, अब देखो ये दे रखा है ट्वेंटी थ्री ए बराबर ये, तो मैं क्या कह सकता हूं, ए और बी का जो रेशो आ रहा है वो चौबीस बटे तेईस हो जाएगा। इसी प्रकार बी और सी का जो रेशो आ रहा है वो तेईस बटे इकतीस हो जाएगा। अब यही कंसेप्ट बन गया बस। कैसे बन गया सर? क्या बी कॉमन है? हाँ, बस इसलिए ये क्वेश्चन आसान था, इसको 20 से 30 सेकंड में कर सकते थे आप। देखो 24 आ रहा है, बी आपका कॉमन है और सी आपका ये आ गया, तो ए बी सी बीच में कॉमन है ना। कॉमन नहीं होता तो, कॉमन नहीं होता तो क्या आंसर आता? कॉमन नहीं होता तो क्या करते? बराबर करते, जानबूझकर बराबर करते, ठीक है, बराबर करते, जानबूझकर बराबर करते, ठीक है। नेक्स्ट, अगला प्रश्न, अच्छा क्वेश्चन है, टाइम लग सकता है, इसी तरह के क्वेश्चंस आपके पूछे जाएंगे पेपर में। संतोष कह रहा है सर आरआरबी एएलपी की मैथ कब आएगा? वही बोल रहा हूं भाई, आरआरबी एएलपी के लिए तो चल रहे हैं ये सब। आरआरबी मतलब मैथ, railway के सभी मैथ सेम ही होती है। हाँ भाई को पता नहीं होगा। देखिए देखो ए ने क्या किया, पच्चीस हजार आठ सौ रुपए का एक भाग, मतलब पच्चीस हजार आठ सौ रुपए का कोई एक भाग एक्स को नौ परसेंट साधारण ब्याज पर, शेष भाग वाई को पांच परसेंट साधारण ब्याज पर उधार दे दिया। चार साल के बाद में इतने रुपए की राशि मिलती है कुल मिलाकर, तो वाई को उधार दी गई राशि कितनी है ये बताओ। वाई को उधार दी गई राशि कितनी है? बढ़िया, तो आप मुझे एक चीज बता सकते हो क्या कि अगर ऐसी बात यहां इस क्वेश्चन में डाल दी गई है कि वाई को उधार दी गई राशि कितनी है, तो दिमाग में यूं लगा दूं क्या, हम्म कि भाई ये जो कंसेप्ट है ऐसे भी चल सकता है। कैसे? देखो पच्चीस हजार आठ सौ रुपये हैं अपने पास, आपने पहले हिस्से को नौ परसेंट पर दिया है, आपने जो दूसरा हिस्सा है जो कि इन दोनों को जोड़ने पर ये बनेगा वह पाँच परसेंट साधारण ब्याज पर दिया है। दिया है नहीं दिया है? दिया है, ठीक है। चार साल की बात है, यानी कि यहाँ भी चार साल की बात है, यहाँ भी चार साल की ही बात है, यानी कि यहाँ कितना परसेंटेज है, यहाँ छत्तीस परसेंटेज है, यहाँ बीस परसेंटेज है। कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए, कोई दिक्कत नहीं है अभी तक, आराम से सीखिए। और कुल मिलाकर क्या हो जाता है, ये हो जाता है सर। तो आप मुझे एक चीज बताएंगे, तैंतीस पांच सौ चालीस आपका क्या है, ब्याज है या अमाउंट है? तो मैं कह सकता हूं कि ये जो राशि है ये राशि मेरी मिश्र धन है, यानी कि अमाउंट है। बोलिए हाँ या ना, बोलिए। ये जो राशि मैं आपके सामने लिख रहा हूं ये तो एक तरीके से अमाउंट ही होगा, ठीक है, ठीक है, ये एक तरीके से अमाउंट है। हाँ, अब मैं ये कहना चाहता हूं भाई पच्चीस आठ सौ जीरो चार पंद्रह में से आठ गया तो सात, ठीक है, और ये हो जाएगा सात। सतहत्तर सौ चालीस रुपए क्या है मेरे पास, बता सकते हो आप? सतहत्तर सौ चालीस रुपए ही तो मेरा ब्याज है कुल मिलाकर, ब्याज, कुल ब्याज। बताइए आप, मैं गलत कह रहा हूं तो मुझे बताओ। और इस क्वेश्चन को सीखने का तरीका बता रहा हूं आपसे, नहीं बनेगा कोई बात नहीं ना भाई, लेकिन आप यहां क्या करने आए हो आप खुद बताओ मुझे। सर हम यहां बेस्ट सीखने आए हैं, वही मैं करवा रहा हूं, आप बिल्कुल टेंशन मत लेना और आप एंजॉय करो इस क्लास को, ठीक है। हाँ, तो चार परसेंट इसका था, छत्तीस परसेंट इसका था। अब टोटल ब्याज अपना इतना आ रहा है। अब इस राशि को दिया गया है, इस पर दिया गया है, इस पर दिया गया है, ठीक है गुरुजी, यहां तक हमें कोई दिक्कत नहीं आई, आपको भी नहीं आई होनी चाहिए यहां तक, नहीं आई ना? हाँ, तो एक बात आपसे कहना चाहता हूं, एक बात आपसे कहना चाहता हूं कि जो ये सोलह परसेंट का अंतर आ रहा है, जो कि आ रहा है लेकिन डायरेक्टली नहीं है, ये पॉइंट है सर। तो पहले मैं आपको वैसे समझाता हूं बेसिक से बात, हाँ या ना में जवाब देना है बस आपको, और सामने देखिए आप। मैं आपसे कह दूं मेरे दोस्तों कि अगर पहली राशि का छत्तीस परसेंट और दूसरी राशि का बीस परसेंट दोनों को जोड़ दूं, इसके बराबर हो जाएगा क्या? दोबारा लिखता हूं, पहली राशि का पहली राशि का छत्तीस परसेंट, पहली राशि का छत्तीस परसेंट, दूसरी राशि का बीस परसेंट अगर जोड़ दूं, क्योंकि ब्याज ही तो है, ये भी ब्याज है, ये भी ब्याज है, ये दोनों अलग अलग राशियां हैं जो कि टोटल ये बन रही है, और जो ब्याज आ रहा है वो सतहत्तर सौ चालीस के बराबर कर दूं क्या? बोल दीजिए बस आप तो, और कुछ नहीं चाह रहा मैं आपसे, बस पूछ रहा हूं। क्या मैं पहली समीकरण ये बना सकता हूं आप लोगों के लिए, और क्या दूसरी समीकरण हमारे लिए ये सही है? पहली राशि और दूसरी राशि मिलकर पच्चीस आठ सौ बना रहे हैं। बस आप मुझे इतना बता दो, और आप एग्री कर रहे हो या नहीं कर रहे हो ये बता देना मेरे को, है ना, क्योंकि चीजें यहीं से सीखने को मिलती हैं, और आप आनंद उठाइए इन प्यारे प्रश्नों का। बताओ, एक बच्चा कह रहा है सर ऊपर से जा रहा है, अगर फाउंडेशन बैच में भी, हाँ मनीष शर्मा, पता ही नहीं भाई तेरे को, पढ़ना ही नहीं पता तेरे को, मैं कुछ नहीं कर सकता भाई, तुम्हारी बुद्धि तुम अपने पास रखो प्लीज, है ना, ठीक है। अभी तुम दिमाग यहाँ लगाओ, है ना, क्वेश्चन करा रहा हूं मैं अभी यहाँ पर, है ना, फाउंडेशन बैच में थ्योरी होगी और क्वेश्चंस भी होंगे ना, प्लीज ध्यान दो यार, क्या बोल रहे हो पता नहीं, ठीक है। अब ये दोनों समीकरण आपको समझ में आ गई क्या, प्लीज बताइए, ये दोनों समीकरण आपको समझ में आ गई क्या? आ गई नहीं आ गई ये बता दो। मैं इसको सॉल्व कर सकता हूं ना आप लोगों के लिए। अब मैं तो हमेशा कहता हूं कि क्वालिटी चीज सीखो, हाँ घास नहीं काटवानी है भाई। चलिए सर ये ठीक है, आप ऐसा कर लो, आपको निकालना क्या है ये देख लो पहले, आपको निकालना है y को उधार दी गई राशि, यानी कि पांच परसेंट वाली निकालनी है। तो क्या मैं कह सकता हूं मुझे ये निकालना है, तो आपको मैं ये कह दूं कि भाई इसमें छत्तीस परसेंट का गुणा कर दो बस, और जो सीख नहीं रहे हैं वो कमेंट कर रहे हैं बस, वो भी बेमतलब वाला। भाई कॉपी पेन लेके बैठा करो, है ना क्लास में। यार सर सही कह रहे हो आप तो। और क्या मैं अब कह सकता हूं डायरेक्टली कि अगर मैं इसमें से इसको घटा देता हूं तो छत्तीस में से बीस गया तो सोलह परसेंट ऑफ सेकंड राशि बराबर क्या हो जाएगा, पच्चीस आठ सौ इंटू छत्तीस माइनस सतहत्तर सौ चालीस। हाँ या ना में आप सभी लोगों के कमेंट भर देना चाहता हूं, आप बताइए अगर हम गलत कर रहे हैं तो। बहुत सही तरीका कर रहा हूं ना, बहुत सही है सर, बहुत मजा आ रहा है, ठीक है। चलिए मैं इसको चार परसेंट लिख दूं, चार से काट देता हूं, चार से काट सकता हूं, दो सौ अट्ठावन इंटू चार से काटा मैंने नौ बार, किसको, छत्तीस को, और चार से मैंने काटा, चार एकम चार बचे तीन, चार नाम छत्तीस बचा एक, चार तिया बारह और चार पंजे बीस। किसी को कोई परेशानी? बहुत सही सर, बहुत सही। नौ से गुणा किया, नौ आठ बहत्तर, नौ पड़म पैंतालीस और सात बावन, नौ दूनी अठारह और पांच तेईस, उन्नीस सौ पैंतीस घटाएंगे प्यार से, तो बारह में से सात गया तो पांच, बारह में से पांच गया तो सात, ठीक है, आपके सामने ग्यारह में से तीन गया तो आठ, और ये हो जाएगा तीन सौ सत्तासी। अब आपको चार का भाग दे देना है, आंसर आपके सामने होगा। तो तीन सौ सत्तासी बटे अगर आप चार करोगे तो चार नाम छत्तीस बचे दो, दो चार छह की चौबीस, ठीक है, बचे तीन पचहत्तर, नाइन सिक्स सेवन फाइव। हाँ, क्वेश्चन अपने आप में अच्छा है, लेकिन ना कराऊं तो मेरे पे लालच है, ठीक है, समझ रहे हो मेरी बात? क्वेश्चन कैसा लगा आप मुझे बताएं। क्वेश्चन वाकई में इसी तरीके से हो सकता है। आप अब शॉर्ट मेथड की तरफ जाना चाहते हैं तो मैं वहां भी ले जा सकता हूं आपको, लेकिन उसके लिए भी आपको दिमाग लगाना पड़ेगा और मेरे साथ सोचना पड़ेगा। क्या आप सभी लोग एग्री कर रहे हैं? क्या आप सभी लोग तैयार हैं? देखो यार, पढ़ाई करो, फिर बोलोगे कि टाइम लग रहा है। अरे भाई तुम सीख रहे हो ना, पहले सीख रहे हो ना, सीखो ना, अभी मेरे तरीके को जानने की कोशिश तो करो। मैं दोनों तरीके बताता हूं भाई, चुपचाप आप ध्यान से देखो चीजों को। सर और कोई शॉर्ट हो सकता था क्या? वही बता रहा हूं, एक शॉर्ट तरीका और है इसका। तो मैं ये डायरेक्टली बोल सकता हूं कि इतनी रामायण करने की बजाय इस राशि को इतना हो गया तो इतना ब्याज आया, पहला स्टेप। इस राशि को अगर इतना कर दिया तो इतना ब्याज इकट्ठा हो गया। और ये ब्याज क्यों आया? क्योंकि जो राशि ये थी ना, उस पर 9% और 5% का अलग अलग ब्याज लग रहा था। चलो दूसरा तरीका देखते हैं आप। भाई sahil sir हैं अपन यार, ऐसी कोई थोड़ी ना है। तो क्या मैं कह सकता हूं आपसे कि यहां हम जेएसएम भी तो लगा सकते हैं, और क्या कि भाई टोटल ब्याज कितना आया? टोटल ब्याज, टोटल ब्याज था सर अपना सेवन सेवन फोर जीरो। आप चीजें सीखने के लिए आए हो यहां पर, है ना, तो आप समय दो, एंजॉय करो क्लास को और बेहतर सीख कर जाओ, जिससे कि आपके सारे डाउट हमेशा के लिए क्लियर हो जाएं। टोटल साधारण ब्याज इतना है। अच्छा, राशि पर एक, एक पर नौ परसेंट है, एक पर पांच परसेंट है, राइट? सही कह रहा हूं, गलत कह रहा हूं? अच्छा, ये ब्याज भी है जो चार साल का है ना, हाँ तो सर चार साल का है ये, अच्छी बात है। तो एक साल का कितना हो जाएगा?
चार एकम चार बचे तीन, चार अठे बत्तीस, चार नाम छत्तीस, चार तिया बारह और चार पंजे बीस, उन्नीस सौ पैंतीस रुपये एक साल का ब्याज हो रहा है। अब हमारा फोकस यही रहेगा बस। आप बस अब मेरे को ये बता दो कि मैंने कहा कि नहीं नहीं ये भी पांच परसेंट पर ही ब्याज है, तो जो पच्चीस हजार आठ सौ रुपये की राशि थी उसका पांच परसेंट कितना होगा? भाई पांच परसेंट पर ही मैं मान रहा हूं जेएसएम के हिसाब से, तो पच्चीस हजार आठ सौ रुपये की राशि का पांच परसेंट कितना होगा? अब पांच परसेंट को भी गुणा करने का एक बढ़िया तरीका बताता हूं। देखो दो सौ अट्ठावन, क्या मैं पांच को लिख सकता हूं दस बटे दो? मैं जो सिखा रहा हूं मन लगाकर सीखना, फिर आप कोई भी एग्जाम फोड़ सकते हैं। देखिए तो यहां मैं ये देखता हूं कि कितना आ रहा है, दो एकम दो, दो दूनी चार, दो एकम दो, दो दूनी चार, दो नाम अट्ठारह, बारह सौ नब्बे। आना ये चाहिए था, आ इतना रहा है, क्यों? कितना कम है? 1935 में से 1290 घटाएंगे पांच, तेरह में से नौ चले गए तो कितना हो जाएगा चार, और अठारह में से 645। क्यों आया ये 645 कम? क्योंकि आपने चार परसेंट से छेड़ा है, तो चार परसेंट बराबर अगर 645 है तो यहां से हंड्रेड परसेंट निकालोगे, फिर उसके बाद जो आएगा उसे इसमें से घटा दोगे, क्योंकि पांच परसेंट वाले का निकालना है हमें। तो क्वेश्चन वही है, करने करने के तरीके अलग अलग हो जाते हैं और कुछ भी नहीं है। आप मेरी बात समझ रहे हैं, मेरी बात से एग्री कर रहे हैं। समय मैं इसलिए भी दे रहा हूं आप लोगों को कि आप सीखने आए हो यहां पर, और मैं वो चीज मजबूत कर दूंगा जो आपकी कमी है। ठीक है, ये चार परसेंट की वजह से तो हुआ, तो मैं यहां आगे सॉल्व करता हूं। चार एकम चार बचे दो, चार पंजे बीस, चार छिकी चौबीस। ठीक है, फिर चार एकम चार, क्योंकि हंड्रेड परसेंट की बात हम कर रहे हैं, तो ये हो जाएगा सर सोलह एक सौ पच्चीस। किसी को कोई दिक्कत नहीं? तो क्या मैं सोलह एक सौ पच्चीस अगर इसमें से घटा देता हूं तो आपका राइट आंसर आ जाएगा क्या? बिल्कुल आ रहा है, यही आएगा नौ छह सौ पचहत्तर। चेक कर लो चाहे तो। आया मजा? अब आप कैसे कर सकते हो बताओ मेरे को, क्या ये बेस्ट तरीका नहीं बताया मैंने आपको? ये बेस्ट तरीके बताए मैंने। अब आप दोनों तरीकों को कंपेयर भी कर सकते हो, दोनों तरीके से सीख भी सकते हो। एक बच्चा कह रहा है सर एलिगेशन, तो आप लोग ये जानते नहीं हो क्या एलिगेशन भी लग जाएगा इसमें? लेकिन आप मुझे खुद बताएंगे क्या एलिगेशन कॉम्प्लिकेटेड नहीं होगा क्या? क्यों? क्योंकि 1935 में आप 25,800 का डिवाइड करो, हो रहा है क्या बताओ? 1935 में 25,800 का दो सौ अट्ठावन का डिवाइड करो, बेसिकली 1935 में दो सौ अट्ठावन का डिवाइड आप कर रहे हो तो आपकी जो रेट आ रही है वो आ रही है, एलिगेशन से भी कर सकते हो लोग, पहली राशि का नौ परसेंट है, दूसरी राशि का पांच परसेंट है और एक साल का ब्याज आ रहा था उन्नीस सौ पैंतीस। टोटल राशि कितनी थी? पच्चीस हजार आठ सौ। तो रेट ऑफ इंटरेस्ट कितना आ रहा है? इसको सॉल्व करने के बाद साढ़े सात आ रहा है। हाँ, लेकिन इसमें ही टाइम लगता सबसे ज्यादा। साढ़े सात आ रहा है, बिल्कुल आ रहा है। तो एलिगेशन लगा देंगे तो यहां से आया ढाई और यहां से आया डेढ़। तो क्या मैं कह सकता हूं पचम पच्चीस और पांच दिया पंद्रह, आठ रेशो बराबर कितना? पच्चीस आठ सौ। आपको ये निकालना है ना, ये तीन रेशो, एक रेशो की वैल्यू कितनी? पच्चीस आठ सौ बटे आठ इंटू तीन। आप भले सॉल्व कर लो, nine nine six seven five ही आएगा। अब आप तीनों में से कौन सा सही लगा आपको ये बताओ। हाँ, समझ में आ रहा है ना? तीनों मेथड मैंने समझा दिए यार, इससे बेहतर कुछ नहीं हो सकता। हाँ, कुछ बच्चे तो कमेंट ये लिखने आते ही समझ में नहीं आ रहा। अब इसका कोई सॉल्यूशन है क्या, बताओ मेरे को? है भाई, क्या कमेंट लिखने से आ जाएगा? क्या कमेंट लिखने से आपको सब आ जाएगा? मैं इसलिए कहता हूं आप लोग अपनी प्रवृत्ति नहीं छोड़ पा रहे हो अभी तक। प्रवृत्ति आपको क्या छोड़नी पड़ेगी कि सर मुझे फोकस नहीं हो पा रहा है, मैं भटक जाता है मन, और मैं सिंपल सी बात है हाथ छोड़ देता हूं। यही का यही गल, यही गलती है और रियलिटी यही भी, इसी इसी गलती से तो गुजर रहे हो आप। तो मैं आपको यही सलाह दूंगा एज ए टीचर, हाँ तो ध्यान दो यार, मैं आपसे कह रहा हूं आप अभी सोचो ही मत कुछ, इसलिए तो अपने पास अभी समय है ना। आप क्यों टेंशन ले रहे हो, फिर वही वाली बात करते हो सर मेरी सुधर नहीं रही, मैं मान ही नहीं रहा, लेकिन मैं सुधरना चाह ही नहीं रहा। ऐसा मत करो, है ना। मैं तो बेस्ट दे रहा हूं, आप लोग बेस्ट लो। क्या ऐसे क्वेश्चन सीख के आप कोई एग्जाम नहीं निकालोगे? सौ प्रतिशत निकालोगे। और ऐसे ही बताऊंगा मैं, मैं इस catch the math का सेगमेंट ऐसे ही रखने वाला हूं, हर चीज को तीन तीन मेथड चार चार मेथड से एक्सप्लेन करूंगा। बस अगला प्रश्न आपके सामने ये लीजिए। अब जहां जहां नहीं चलेगा वहां करेंगे। देखो अब इस क्वेश्चन को करो, क्या आंसर आएगा। आपको मजा आना चाहिए, आपको अच्छा लगना चाहिए। प्लीज कोई फास्ट फास्ट नहीं बोले, है ना, हम सीखने आए हैं ना यहाँ पर। पहले आप अपना मन इस चीज के लिए बनाओ कि मैं सीखने आया हूं। अगर आप ये मन लगा कर नहीं पढ़ने आओगे ना तो फिर मैं भी पढ़ा नहीं पाऊंगा ना आप लोगों को फिर।
और जो बच्चा मेरे साथ नया है ना, प्लीज मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लो। क्लासेस आपकी जो फ्री क्लासेस हैं वो यहीं चलने वाली हैं और परमानेंट जुड़ो आप, ठीक है। लगातार क्लास होगी ये। अब देखो कितना सही क्वेश्चन है, दिमाग लगाने से ही होंगे यार, आप बिल्कुल टेंशन मत लो, मैं आपके साथ में खड़ा हूं, हमेशा एंड तक खड़ा हूं। ये बात मैं अभी भी बोल रहा हूं और आगे भी बोलूंगा। तो मैं जैसे समझाना चाह रहा हूं वैसे समझिए बस आप, ठीक है। और उद्देश्य समझिए कि ये सेगमेंट क्यों लाया गया। आपकी, आपका जो माइंड है ना वो अलग लेवल का काम करेगा पेपर में। हाँ भाई, 599 वाला बैच फाउंडेशन बैच है। आप लोगों को मतलब नहीं पता रहता है क्या कि फाउंडेशन बैच क्या होता है? तभी आप बार बार पूछो चैप्टर वाइज होगा क्या, मिक्स थोड़ी होते हैं वो। वो सभी को ज्वाइन करना है, आप में से हर एक बच्चे को ज्वाइन करना है वो, चाहे आता हो या नहीं आता हो आपको। देखो मैं बेसिकली देखता हूं कि सर 8 में से अगर मैं एक घटा रहा हूं तो 7 आ रहा है, 5 में से 3 घटा रहा हूं तो 2 आ रहा है, यहां 27 आ गया, 11 में से 9 जाएंगे तो 2, 6 में से 9 जा नहीं सकते, और 16 में से अगर 9 जाएंगे तो 7, ऐसे घटा लो तो आराम से, ग्यारह सौ इकहत्तर पॉइंट अट्ठावन, four double nine point three one, ये आया 7, ये आया 2, 11 में से 9 गया तो 2, ठीक है, 6 रहा यहाँ पर, 9 और 7 16, छह सौ बहत्तर पॉइंट सत्ताईस। अब इसको इधर ले आओ, इसको इधर ले आओ, तो one zero seven six point चौरासी में से छह सौ बहत्तर पॉइंट सत्ताईस घटा दो आप, तो यहाँ से जो आप प्यार से घटा रहे हो तो वो तो रह जाएगा अपना कितना, 57, और यहाँ आएगा सबसे पहले 4 0 और 4, चार सौ चार पॉइंट सत्तावन, जिसका भी आंसर है वो सही है, चार सौ चार पॉइंट सत्तावन ए ऑप्शन, ठीक है। और हाँ, मैं उन्हीं बच्चों से पूछूंगा जो वाकई में सीरियसली पढ़ना चाह रहे हैं। आ, देखो आ, सही लग रहा है ना, और आपके कोई भी सजेशन हो ना, अगर सही सजेशंस होंगे एक्सेप्टेबल हैं। मैंने जो प्लान किया है, मैंने प्लान किया है एक तो आराम आराम से चीजें सिखानी है, क्योंकि ये जो PRACTICE अगर आप ढंग से कर ली है ना तो दुनिया का कोई एग्जाम आपसे नहीं रुकने वाला। मैं आज ये लिख के दे रहा हूं या मेरे से लिखवा के ले सकते हो आप। पहली बात, आपको रेगुलर रहना है, एक इसकी कॉपी बना लेना भाई रेगुलर पढ़ने वाले, इसकी पीडीएफ टेलीग्राम पर मिलेगी math by sahil sir पर। अपने चैनल को सब्सक्राइब कर लो, सभी विद्यार्थी कर लो और औरों से भी कराओ, ये आपसे मैं चाहता हूं, एज ए सपोर्ट चाहता हूं। और जल्दबाजी नहीं करूंगा मैं, जहां भी मेरे को लगेगा कि इस क्वेश्चन का कंसेप्ट आपको बताना है वो मैं बताऊंगा, मेथड बताना है मैं बताऊंगा। कोई मेरे से ये नहीं बोलेगा जल्दी करो, तेज करो, इतना टाइम लग रहा है, ये कर रहा है, क्योंकि उद्देश्य फिर अलग है मेरा, उद्देश्य सिखाने का है, भगाने का नहीं है ना। तो मैं प्लीज आपसे यही चाहता हूं, आप बस इस चीज में सपोर्ट करो कि सर हम ढंग से पढ़ने आए हैं, आप ढंग से पढ़ाओ बस।
है ना। और फिर आपके जो प्लान्स हैं वो हम पूरे एग्जीक्यूट करेंगे। मेरा आपको दो कहने मानने हैं, एक फाउंडेशन ले लेना, सबको बढ़िया पढ़ाऊंगा, ये मेरी गारंटी है, 599 का है मात्र, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने देता हूं, ये लीजिए। अगला क्वेश्चन आपको टफ लग रहा होगा ना, लेकिन है नहीं, लेकिन लैंग्वेज आपको railway में ऐसी देखने को मिलेगी, विश्वास कर रहा हूं। आप प्लीज एक बार क्वेश्चन पढ़ो, मैं आपको सही तरीका बताऊंगा कि क्वेश्चन करा कैसे जाता है। क्वेश्चन एक बार पढ़ के दिखाओ, चलो। ये क्वेश्चन एवरेज का है, सिंपल, घबराने वाली बात नहीं है आप लोगों को, सिंपल एवरेज का क्वेश्चन है, सिंपल। देखो, रमेश अपने कॉलेज में अपने 9 दिन की यात्रा पर है साथियों के साथ में। उन्होंने 9 दिनों के लिए अपना औसत खर्च 215 रुपए रखने का फैसला किया, यानी कि 9 दिनों का कितना रखना है, 215। 9 दिनों का खर्चा कितना रखा है, 215 रखा है। पहले 8 दिन का खर्च दे रखा है अलग अलग, मतलब ये नाटक है बस, 188, 194, है ना, 218, देख रहे हो आप, 188, 218, मतलब 194, 218, 220, ठीक है, 180, 204, 208 और 206। तो मेरा ये मानना है कि भाई अगर आप इनको जोड़ना चाहते हो ना, तो, क्योंकि देखो ये 8 दिन तो ये हो गए, अब 9वां दिन एक्स मान लिया मैंने और ये इसका गुणा करने पर आ जाएगा। अब इसको कैसे जोड़ूं, मैं बेस मान लूं 200 बेस मैंने मान लिया, 200 बेस मैंने माना तो ये माइनस का 12, ये माइनस का 6, ये प्लस का 18, तो ये पूरा खत्म, ये प्लस का 20, ये माइनस का 20, ये भी खत्म, ये प्लस का 4, ये प्लस का 8 और ये प्लस का 6। क्या बात है सर। तो ये 12 और 6 18 आ रहा है, और 18 और है कितना, 200 बेस माना है ना, 18 बटे आठ है ना भाई, आठ ही तो है, हाँ इसको आठ से गुणा कर दो तो क्योंकि आपको योग चाहिए, तो सोलह सौ अठारह प्लस एक्स बराबर नौ पड़म पैंतालीस, नौ एकम नौ और चार तेरह, नौ दूनी अट्ठारह और एक उन्नीस। अब घटा लो, चलो उन्नीस सौ पैंतीस में से घटेगा तो पंद्रह में से आठ जाएगा तो सात, पंद्रह में से आठ गया तो कितना बचेगा सात, और अपने पास एक तीन सौ सत्रह आएगा, three one seven, B answer आ रहा है ना, बस ये क्लियर है। मजा आ रहा है नहीं आ रहा है ये तो बता दो, अच्छा लग रहा है ना। हम्म जेएसएम नहीं लगाया मैंने, डायरेक्ट किया है, लेकिन मैं इनको जोड़ूंगा तो सही ना, सोलह सौ अठारह आ रहा है जोड़ने पर। बस अगला क्वेश्चन करके बताओ, चलो आराम से करो, कोई जल्दबाजी नहीं है, हर क्वेश्चन बढ़िया है। देखिए जैनी को अपने पैंतालीस सौ पचास रुपए के खाने के बिल पर दस परसेंट की छूट, फिर बीस परसेंट की छूट मिलती है, तो जैनी ने भुगतान कितना किया? तो क्या ये सक्सेसिव डिस्काउंट है? तो दस परसेंट यानी कि एक बटे दस होता है, और दस में से एक का डिस्काउंट कर दोगे तो क्या बेचोगे, नौ पर बेचोगे, तो एक डिस्काउंट ये हो गया। अब क्रमागत डिस्काउंट है, बीस परसेंट को हम लिखते हैं एक बटे पांच, यानी कि पांच में अगर एक का डिस्काउंट और दे दिया तो यानी कि चार हो गया, बहुत सही, यानी कि पचास अगर आपका और छत्तीस ये हो गया आपका, तो पचास और छत्तीस यानी कि ये कितना हो रहा है पच्चीस और अठारह। क्रय मूल्य विक्रम अंकित मूल्य यही है पैंतालीस सौ पचास, पच्चीस एकम पच्चीस, बचे कितने बीस, और पच्चीस सत्ते एक सौ पचहत्तर, पच्चीस अट्ठे दो सौ, और पच्चीस दूनी पचास, एक सौ बयासी। तो आप कितने पर बेचोगे, आठ दूनी सोलह वाला इकाई अंक आएगा, छह वाला, सारे ही हैं, तो एक सौ बयासी का अठारह से गुणा कर दो, तो अठारह से गुणा करने का देखो तरीका बताता हूं, अठारह का इससे गुणा करोगे तो बत्तीस सौ चालीस हो रहा है, और इसमें छत्तीस और जोड़ दो, अठारह दूनी छत्तीस का छत्तीस और जोड़ दो, यानी कि बत्तीस सौ छियानवे आ रहा है, सॉरी बत्तीस सौ छिहत्तर आ रहा है।
कैसा लग रहा है? बी ऑप्शन। मजा आ रहा है दोस्तों? हाँ, इसको कहते हैं सक्सेसिव केस, क्योंकि आप दो क्रमागत छूट दे रहे हो ना, तो 10% की एक छूट दे दी, 10 से 9, 20% की एक छूट दे दी, 5 से 4, 50, 36, ये आपका अंकित मूल्य है। तो अंकित मूल्य को आपने इसके बराबर कर दिया, जिससे कि आप भुगतान की गई राशि यानी कि विक्रय मूल्य निकाल सके कि किस कीमत पर आपने बेचा। मजा आया? अच्छा लग रहा है? किसी को कोई कॉम्प्लिकेशंस भी आ रहे हैं या किसी का बेसिक्स क्लियर नहीं है, भाई कैरियर विल पर मेरा कोर्स आ रहा है, 5 तारीख से शुरू हो रहा है, लेकिन अभी उसको लोगे तब वो 599 का आपको पड़ेगा, पूरा एक साल की वैलिडिटी के साथ में। रिकॉर्डेड क्लास भी देख सकते हो, लाइव क्लास सुबह 9 बजे से 10:30 बजे तक चलेगी, पूरा सिलेबस भी मैं दिखाऊंगा लास्ट में, टेंशन ना ले। सर 25 18 कहां से आया? 2 से काट दिया ना इसको, 2 से काटा 25 बार, 2 से काटा 18 बार, अनुपात होता है है ना। अगला करें बोट एंड स्ट्रीम। क्वेश्चन में मजा आ रहा है नहीं आ रहा है ये तो बताते रहना भाई। चैप्टर वाइज स्टार्ट हो रहा है ना फाउंडेशन, चैप्टर वाइज ही होगा वो पूरे railway के एग्जाम्स के लिए। हाँ उसमें बेसिक्स ही होगा भाई यार, क्या बताऊं तुम्हें, रोज रोज एक ही बार पूछते हो तुम। देखिए बोला गया है सर नाव धारा के प्रतिकूल 30 घंटे में 150 किलोमीटर, तो धारा के प्रतिकूल जाना है यानी कि V V माइनस यू, 150 किलोमीटर है 30 घंटे में, तो कितना आ रहा है V माइनस यू, 5 आ रहा है। चलो धारा के अनुकूल, धारा के अनुकूल यानी कि V प्लस यू, 217 बटे इकतीस, कितनी बार जा रहा है भाई, 7 बार जा रहा है। तो स्थिर जल में नाव की गति बता दो, तो नाव की गति v बराबर सात प्लस पांच बारह बटे दो छह, u कितना हो जाएगा सात माइनस पांच दो बटे दो एक। धारा की भी निकाल सकते हो, नाव की भी निकाल सकते हो। आंसर आ गया बी ऑप्शन। कर पा रहे हो, बहुत बढ़िया, बहुत अच्छे। बस ये रेगुलर करते जाओ यार, कौन रोकता है देखते हैं आपको, और आपको मजा आना चाहिए। आप इसके हर एक सेशन को एंजॉय करोगे, हर एक सेशन को ये गारंटी देता हूं, लेकिन थोड़ी सी दिमाग मेहनत सब लगानी पड़ेगी भाई, तभी तो Catch The Math तो अपने आप में Catch The Math है भाई। ये अच्छा क्वेश्चन करिए।
देखो बोला गया है सर बिना किसी दोहराव के कारण दो तीन चार पांच छह अंकों से एक पांच अंकों की संख्या बनाई जाती है। प्रायिकता ज्ञात कीजिए कि वह संख्या पांच से विभाजित हो। कोई अंक रिपीट नहीं होना चाहिए। दो तीन ये अंक हैं, पांच अंकों की संख्या, तो पांच अंक बना दो, एक अंक, दो अंक, तीन अंक, चार अंक, पांच अंक। आपसे एक चीज बोली जा रही है कि वह संख्या पांच से विभाजित होनी चाहिए, तो पांच से विभाजित होने के लिए क्या मैं इसमें से जो एक अंक है पांच, अंक पांच फिक्स कर दूं, यानी कि एक अंक तो फिक्स हो गया, यानी कि अब इस पांच का कोई रोल रहा नहीं ना, क्योंकि वो तो फिक्स हो चुका है। तो यहां कितने तरीके से आ सकते हैं, एक दो तीन चार, चार तरीके से। अब कोई एक आ चुका है तो अब तीन तरीके से, क्योंकि रिपीटिशन अलाउड है नहीं, इंटू दो इंटू एक। तो क्या मैं ये बोल सकता हूं आप लोगों से, भाई ये तो एक तरीके से ही आ रहा है क्योंकि पांच ही तो आ सकता है केवल इस पोजीशन पर, बाकी इधर चार तरीके से इनमें से कुछ भी रख सकते हो क्योंकि पांच अंकों की संख्या बनानी है और फाइव से डिविजिबल होनी चाहिए, इसलिए पांच तो फिक्स हो गया। अगर यहां पांच नहीं आएगा तो संख्या पांच से डिविजिबल होगी नहीं। तो कितने तरीके आ रहे हैं, चौबीस तरीके आ रहे हैं। और वैसे कितने तरीके होते टोटल, ये तो है शर्त वाले तरीके कि भाई चौबीस तरीके से ऐसी संख्या बन सकती है। टोटल कितनी संख्याएं बन सकती हैं पांच अंकों की, पांच चार तीन दो एक, एक सौ बीस। तो आपकी प्रायिकता कितनी आ गई, एक बटे पांच। मेरे दोस्तों कैसा लगा बताओ, प्रायिकता कितनी आ गई, एक बटे पांच। क्वेश्चन बड़ा प्यारा है, बहुत खूबसूरत है, और आपको बता देना चाहता हूं कि भाई ये टोटल तरीके कैसे आए ये भी बता देना चाहता हूं। टोटल तरीके देखो, एक दो तीन चार पांच, यहां पांचों के पांचों अंक हैं, तो आप यहां पांच तरीके से रख सकते हो, यहां चार तरीके से रख सकते हो, यहां तीन तरीके से रख सकते हो, यहां दो तरीके से रख सकते हो, यहां एक तरीके से रख सकते हो। ये तब है जब आपको टोटल तरीके बताने हैं, जहां कोई कंडीशन अप्लाई नहीं है, तो टोटल तरीके एक सौ बीस हो गए। मजा आ रहा है?
चलिए डियर स्टूडेंट्स, कल जब मैंने railway की फ्री क्लासेस का अनाउंसमेंट किया था तो मैंने आपको बहुत अच्छे से समझाया था कि मेरे भाई 599 बहुत ज़्यादा नहीं है अगर कोई टीचर आपके लिए एक साल मेहनत कर रहा है, पहली बात। दूसरी बात, यहाँ पर मेरे लिए एक समस्या आ जाती है अगर मैं फाउंडेशन शुरू करता हूँ, और वो समस्या मैंने आपको बताई भी थी, क्योंकि आप में से कई विद्यार्थी होंगे जिनकी मन मुताबिक चैप्टर्स चलने जरूरी होते हैं और वो करते हैं टीचर को परेशान। जैसे कि आप ये चाहेंगे मैं पढ़ाऊंगा परसेंटेज, आप चाहेंगे ज्योमेट्री पढ़ाओ, मैं पढ़ाऊंगा ज्योमेट्री, आप चाहेंगे अरे यार मजा नहीं आ रहा, चलो छोड़ो यार फ्री में तो पढ़ा रहा है, कभी भी आकर देख लेंगे। तो वो क्या होता है, जब हम मेहनत करते हैं ना किसी बच्चे के लिए तो वैल्यू नहीं मिलती है उसकी, क्योंकि उसको ये लगता है अरे यार दोबारा पढ़वा लूंगा, कह दूंगा कि ऐसा टीचर है तू यूं आ गया और सपोर्ट मांगता है, दोबारा नहीं पढ़ा रहा फ्री में। तो क्योंकि बच्चे के दिमाग में ये मेंटेलिटी बन चुकी है कि यार उसको ये बोलना है कि टीचर के लिए कुछ बुरा बोल दो, टीचर अपने आप सुनने लग जाएगा। भाई इसलिए मैं वो बैच लाया हूं जो बच्चे सीरियस हैं, वाकई में आज से तैयारी शुरू करके वो अपने आप को स्ट्रांग करना चाहते हैं, वो 599 आराम से मैनेज कर सकते हैं एक साल के लिए। उसके लिए उसको फिर कुछ नहीं करना, बढ़िया PRACTICE करेगा। वो मैं मेन सेशन यहां लेकर आया हूं। अब इस मेन सेशन से कितने लोगों को फायदा होगा? आप railway के स्टूडेंट हो, लेकिन उसके अलावा अगर कोई और भी स्टूडेंट यहां पढ़ रहा है, अब railway में जितने भी एग्जाम है एएलपी, वो सभी एग्जाम्स की कवर हो जाएगा, उस बैच में भी सब कवर हो जाएगा। ठीक है, तो बढ़िया चीज यही है। तो मैंने यहां बहुत क्लियर कर दिया था ये चीज आपको, और आपको मैं इतने प्यारी प्यारी चीजें करा रहा हूं, आपको दिल अपने आप खुश होगा। एक दिन आप कहोगे सर मजा आ गया। यही होती है एक परफेक्ट तैयारी। चलिए आइए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। मैं तो खुद ही आपसे कुछ ज्यादा नहीं कहता हूं, क्यों? क्योंकि मैं हर एक बच्चे की स्थिति जानता हूं। हाँ वो एसएससी सीजीएल के लिए भी है, सभी के लिए है, आप पढ़ो बस। अच्छा क्वेश्चन देखो, पच्चीस हजार पच्चीस हजार छात्रों के एक कॉलेज में उनमें से पचपन परसेंट लड़के हैं। यदि तीस परसेंट लड़कियां और पचास परसेंट लड़के परीक्षा में फेल हो जाते हैं तो परीक्षा में उत्तीर्ण होने वाले विद्यार्थियों की संख्या बताओ। है मस्त क्वेश्चन, करो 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 करो।
देखो भैया, आपसे बोला जा रहा है पच्चीस हजार छात्रों के कॉलेज में पचपन परसेंट तो लड़के हैं, तीस परसेंट लड़कियां और पचास परसेंट लड़के फेल हो गए, तो पास कितने हुए? भाई बहुत सिंपल है, पच्चीस हजार का पचपन परसेंट बॉयज हो गए, पच्चीस हजार का पैंतालीस परसेंट गर्ल्स हो गई, तीस परसेंट लड़कियां और पचास परसेंट लड़के फेल हो रहे हैं, तो पास कितने होंगे? सत्तर परसेंट लड़के पास होंगे और पचास परसेंट लड़कियां पास होंगी। अब बस टोटल जोड़ना है। हाँ, अब कई बच्चे तलाशते हैं कुछ और ही हो जाए सर, कुछ और ही आसान हो जाए, तो वैसे कैसे होगा बताओ। देखो आराम से चार जीरो से चार जीरो चली गई, कैलकुलेशन बचानी है आपकी, वो काम करता हूं मैं, दो जीरो तीन जीरो चार जीरो खत्म। अब आप देखिए, हम्म, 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 पच्चीस सत्ते एक सौ पचहत्तर, एक सौ पचहत्तर इंटू पाँच कितना आ रहा है, पचम पच्चीस, सत्रह पंजे पिचासी और दो सत्यासी, आठ सौ पचहत्तर, पाँच सात और पाँच बारह, पंद्रह और एक सोलह, नाइन सिक्स टू फाइव, और नाइन सिक्स टू फाइव को एक बार और जोड़ दो, हम्म, ठीक है, नाइन सिक्स टू फाइव भी तो आ गया, ठीक है। ये पास हुए लड़के हैं, पास बॉय बॉय, पच्चीस पंजे एक सौ पच्चीस, एक सौ पच्चीस को पहले आप पैंतालीस से गुणा करना है आपको, तो पचम पच्चीस, बारह पंजे साठ और दो बासठ इंटू पाँच सौ, तो पाँच दो छः पाँच, पाँच और पाँच दस, ये हो गया पाँच, छः और छः बारह, दस और पाँच पंद्रह, पंद्रह दो सौ पचास, भाई गड़बड़ हो गई, पंद्रह दो सौ पचास, पंद्रह सात सौ पचास, कहीं तो गड़बड़ हो गई है, बता सकते हो क्या? हाँ बता सकते हो क्या मेरे को? हाँ मैंने क्या गड़बड़ कर दी? अरे जेएसएम वेएसएम क्यों लगा ना, उससे भी कर सकते हैं वैसे तो। हाँ आप जेएसएम ही करो ना यार, इतना इतना माथापोड़ी क्यों कर रहा हूँ मैं, अपना मेथड नहीं लगा रहे बताओ, जेएसएम से लगा देते हैं, इतना क्या सोचना। हाँ भाई पचपन पचपन लड़के हैं और पैंतालीस लड़कियां हैं, तो रेशो बना दो पहले। तो ग्यारह से काटा मैंने क्या, आप कितनी, पाँच से काटा मैंने कितनी बार, ग्यारह बार, पाँच से काटा मैंने नौ बार। तीस परसेंट लड़कियां और पचास परसेंट लड़के फेल हो रहे हैं, तो मैं कह सकता हूँ क्या, boys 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 boys, अच्छा बॉयज और गर्ल्स का फर्क पड़ गया, बॉयज और गर्ल्स का दिक्कत आ गई थी पता है, उल्टा कर दिया था मैंने, अब मैं समझूं। तीस परसेंट लड़कियां हैं, सत्तर परसेंट लड़कियां और वहां पचास परसेंट। जेएसएम लगाने के लिए मैंने बेस मान लिया पचास, सबसे छोटा वाला, यहां से आ रहा है बीस इंटू नौ एक सौ अस्सी, बीस ज्यादा है नौ में एक सौ अस्सी, और केक कटेगी सब में बटेगी, तो ये कितना आ रहा है, फिफ्टी नाइन परसेंटेज आ रहा है। तो डायरेक्ट आंसर आ गया, यानी कि पच्चीस हजार का फिफ्टी नाइन परसेंटेज। ठीक है, अब तो, तो पच्चीस का टेबल हम जानते ही हैं, तो हमारे लिए आसान हो जाएगा। पच्चीस नंबर दो सौ पच्चीस, पच्चीस पंजे एक सौ पच्चीस, एक सौ पच्चीस और बीस एक सौ पैंतालीस, एक सौ सैंतालीस, एक सौ पैंतालीस, एक सौ सैंतालीस, चौदह हजार सात सौ पचास। ये ठीक लगा ना पहले के मुकाबले। नीतीश आपके पास आईफोन है क्या? हाँ एक, हाँ नीतीश आपके पास आईफोन है क्या बताओ? मैंने उल्टा ले लिया था ना शायद, हाँ यही गड़बड़ हो गई थी। चलो ठीक है, ये भी ठीक है, जेएसएम यहाँ लग चुका है, अपना प्यारा मेथड है, कोई दिक्कत नहीं है, और डायरेक्ट भी कर सकते थे, है ना। अगला करेंगे, करो PRACTICE, डेली मेहनत करनी है, डेली आना है, सीरियस कैंडिडेट्स सभी डेली आए। ओ हो हो हो, आलोक क्या कह रहा है सर, थोड़ा सा लेवल अप करवा दीजिए। एक मिनट एक मिनट एक मिनट, पहले जैसे होते थे वैसे। आलोक कुमार भाई ये तो बहुत इंटेलिजेंट हो गया लड़का है, इसको लेवल अप चाहिए। यार ये कहां से, कौन सी दुनिया में रहते हैं ये लोग? पेपर में क्या आ रहा है क्या नहीं आ रहा है उन्हें पता ही नहीं लगता है। मुझे ऐसा लगता है उन्हें पता ही नहीं है कि क्या आ रहा है। भाई यही सब आ रहा है ना जो मैं करा रहा हूं। अब भरोसा तो रखना पड़ेगा भाई, आप अपनी बुद्धि से चलना चाहो तो वो कर सकते हो आप, ठीक है। अंकित मूल्य बारह हजार पांच सौ है। हाँ मतलब इनको क्या बोलना होता है, इससे उनको लगता है कि I am very intelligent guy और मतलब मेरे चर्चे हैं और मैं इतना बड़ा कमेंट लिखूंगा तो सर को लगेगा यार मैं बहुत इंटेलिजेंट बच्चा हूं। ऐसा नहीं लगता है डियर, बेवकूफी लगती है ऐसे, है ना। जो मैं करा रहा हूँ वो बहुत रिलेवेंट करा रहा हूँ, इस कंटेंट पर बहुत मेहनत करनी पड़ती है ना। ये जो बीस क्वेश्चन जो पच्चीस क्वेश्चन निकल के आते हैं बहुत मेहनत से निकल कर आते हैं। देखिए बारह हजार पांच सौ रुपए हैं, छह परसेंट बिक्री कर। अब ये सेल्स टैक्स का क्वेश्चन है। सेल्स टैक्स आप समझते हो क्या? सेल्स टैक्स वह टैक्स होता है जो आपका जो अंकित कीमत है आप इस पर बढ़ाकर लोगे उससे कि भाई आपको छह परसेंट देना पड़ेगा, मुझे नहीं पता। आप उसका क्या करोगे यार, एक सौ छह परसेंट निकालोगे। ये कॉम्प्लिकेटेड बनेगा आपके लिए क्योंकि गुणा करना है। तो मैं आपको एक सलाह देता हूं कि बारह हजार पांच सौ का डायरेक्टली आप छह परसेंट निकाल दो, अब जैसे ही आप छह परसेंट निकालोगे ना तो ये कितना आ रहा है, ढाई सौ इंटू तीन साढ़े सात सौ, तो साढ़े सात सौ रुपये आप इसमें जोड़ दो, बस डायरेक्ट जोड़ दो, तो आंसर आपका आसानी से आ जाएगा। ठीक है, डी ऑप्शन क्लियर है। मजा आ रहा है नहीं आ रहा प्लीज बताएं। सर क्वेश्चन अच्छे हैं, अच्छे ही रहेंगे और मैं पूरा मेहनत कराने वाला हूं। मुझे नहीं पता कि क्लास लंबी खिंचे ज्यादा खिंचे, कुछ भी, मेहनत में कभी कसर मिलेगी नहीं आपको। मैंने लेकिन जो तरीका बताया उस तरीके से आपको पढ़ना पड़ेगा। ठीक है, चलिए नेक्स्ट करो आराम से। और जो समझदार बच्चे हैं ना, चाहे वो यहाँ उनका एग्जाम लिखा नहीं है लेकिन फिर भी वो PRACTICE करने आएंगे, क्योंकि उनको पता पता है यार इस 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 सेशन की वैल्यू बहुत है। एक्स किसी कार्य को दो सौ बहत्तर दिन में कर सकता है, एक्स ने छप्पन दिन तक कार्य कर दिया है ना, फिर वाई ने शेष कार्य को दो सौ सोलह दिनों में कर दिया। तुरंत करो, देखिए एक्स किसी कार्य को दो सौ बहत्तर दिन में कर सकता है, ठीक है। अब एक्स ने छप्पन दिन तक तो कार्य किया ही किया है, अब बाकी कार्य को किसने किया है, दो सौ सोलह दिनों में वाई ने किया है। तो अगर मैं कहता हूं कि आप इसमें से छप्पन घटा देंगे तो कितना रह जाएगा, दो सौ सोलह एक्स रह जाएगा, और वही बराबर आ रहा है दो सौ सोलह वाई के। तो एक्स और वाई की जो क्षमता है वो बराबर हो गई। टोटल वर्क दो सौ बहत्तर आ गया। तो एक्स और वाई मिलकर कितने दिन में कर रहे हैं, दो की एफिशिएंसी से एक सौ छत्तीस दिन में। मजा आ गया क्या नहीं आ गया बताओ? ये ऑप्शन। सर ये क्लास कितने आवर की होगी? आरती जितनी हिम्मत है, हाँ मेरे अंदर आपके अंदर, लेकिन हम सीखने आए हैं, ध्यान रखना है ना भाई। यही होता है, अगर मैं उस चीज की वैल्यू ले रहा होता तो मैं अपना टाइम खत्म करके निकल, अरे नहीं भाई मैं ऐसा नहीं हूं, मैं टीचर ही ऐसा नहीं हूं, ठीक है। हाँ आप अगर मेरे से पढ़ेंगे तो आपको पता लगेगा कि मैं किस तरह का टीचर हूं। अब अगला क्वेश्चन देखिए, मैं बहुत शानदार ट्रिक बताऊंगा इसकी। तो वही है, चीजें धीरे धीरे आपके सामने बहुत अच्छी होने वाली हैं आपको।
हाँ आईओएस ऐप में दिक्कत आ रही है, आप एंड्रॉइड में कर लो, एंड्रॉइड के बाद फिर वो एक बार मम्मी पापा किसी के फोन में कर लो लॉगिन रजिस्टर, उसके बाद फिर मतलब जो भी प्रोसेस है उसके बाद फिर अपने आईओएस में लॉगिन कर लेना, वो डायरेक्ट हो जाएगा, है ना। चलिए देखो तो क्वेश्चन देखो, ये अच्छा होता है कि किसी भिन्न अपने व्युत्क्रम के दुगने से इतना अधिक है, कितना अधिक है, इतना अधिक है अपने व्युत्क्रम के दुगने से। कोई भिन्न मैंने एक्स मान ली, अपने व्युत्क्रम के दुगने से इतना अधिक है। कुछ नहीं करना इस क्वेश्चन में, बताओ क्यों? क्योंकि ये अगर ऐसा कुछ घटाने भटाने वाला सिस्टम आए ना, तो नीचे आप एक चीज समझ लेना, 28 जो बन रहा है वो न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर के मल्टीप्लिकेशन से ही बनेगा ऑलवेज। हाँ, न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर का मल्टीप्लिकेशन कितना आ रहा है, सात चौके अट्ठाईस, यही आ रहा है बस। वरना आपको पूरी कैलकुलेशन करनी पड़ेगी, जो कि मैं आपको करके भी दिखाऊंगा। हाँ, क्योंकि जब आप x का गुणा करेंगे तो एक्स स्क्वायर माइनस का टू, एक्स स्क्वायर माइनस का टू, सत्रह एक्स बटे अट्ठाईस, अट्ठाईस इधर मल्टीप्लिकेशन में आ गया, अट्ठाईस एक्स स्क्वायर माइनस का छप्पन बराबर सत्रह एक्स, अट्ठाईस एक्स स्क्वायर माइनस का सत्रह एक्स माइनस का छप्पन बराबर जीरो। हो रहा है ना लेंदी, हो गया ना लेंदी। अब इसके टुकड़े करते जाओ, बहुत लेंदी चला जाएगा। तो सबसे अच्छा तरीका क्या है सर? अरे भाई वो सब्सक्रिप्शन नहीं है, कैरियरविल ऐप पर कोर्स आता है, है ना, और बहुत लेंदी चला जाएगा, आप देख सकते हैं। चलिए अगला करिए। जिसको जो जा रहा है ना वो कभी भी अब आगे से कभी जिंदगी में मत बोलना कि हमें मेहनत नहीं कराई जाती है, हमें पढ़ाया नहीं जा रहा है, या हमें बेटर PRACTICE नहीं मिल पा रही है। हाँ चलिए, कोई मत बोलना यार प्लीज, क्योंकि आप खुद ही नहीं पढ़ना चाहते हो ऐसा मुझे लगता है कई बार तो, और आपको बहुत ज्यादा इरिटेशन होने लग जाती है एक समय के बाद में, है ना। इस चीज का समाधान यही है कि आप बस आप अपने आप को कंट्रोल में लाएं पहले, और फिर आपको सब समझ में आने लगेगा। अगला प्रश्न ये रहा, टाइम सब हो गया।
चलिए, ए एक्स से वाई तक 132 किलोमीटर प्रति घंटा की गति से यात्रा करता है और 180 मिनट लेट पहुंचता है। यदि वह 220 किलोमीटर प्रति घंटा की गति से यात्रा करता है तो वह 180 मिनट पहले पहुंच जाता है। समझ में आ गई कौन सी टेक्निक लगेगी? निंजा टेक्निक, जहां क्या कहते हैं सर, दोनों की स्पीड का गुणनफल आता है और स्पीड का डिफरेंस आता है और टाइम डिफरेंस आता है। तो दूरी, स्पीड का मल्टीप्लिकेशन 220 इंटू एक सौ बत्तीस और जो डिफरेंस आ रहा है वो कितना निकल कर आ रहा है 220 माइनस एक सौ बत्तीस, और टाइम डिफरेंस आ रहा है वो कितना निकल कर आ रहा है 360 मिनट। इसका मतलब छह घंटे, छह घंटे, ठीक है। तो 220 इंटू एक सौ बत्तीस बटे, यहां हम कह सकते हैं 10 में से 2 गया तो 8 और 21, तेरह और 8, 88 आएगा ना, और क्या, तो 88 यहाँ आ गया और 6 यहाँ आ गया। सॉल्व करता हूँ, बाईस चौके अट्ठासी, चार तिया बारह, छः तिया अठारह, उन्नीस सौ अस्सी आंसर आ रहा है, नाइनटीन एट्टी बी। क्लियर है? निंजा टेक्निक का पता किस किस को लग गया था, हाथ खड़ा करिए। सर बैंकिंग भी क्रैक कर सकते हैं। सुधांशु, आप शिद्दत से पढ़ो, एक ऐसे टीचर के साथ पढ़ो जो आपको पसंद हो, आप उस पर ट्रस्ट करते हो, फिर आप उस टीचर को समझो कि यार ये कहीं मक्कार टीचर तो नहीं है, या ये खा, खाली ढकोसलेबाजी तो नहीं करता है। वो आपको 10-5 क्लास से पता लग जाएगा अगर आप ठीक हैं तो। क्योंकि क्या होता है, कई बच्चे अपने आप को एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी समझ के पढ़ाई करते हैं। नहीं भाई, सब सब एक जैसे हैं, सबसे गलतियां हो सकती हैं, लेकिन आपको समझ में आना जरूरी है। और उसके बाद आप अपनी तैयारी को अगर मन लगाकर किसी एक सिंगल टीचर के साथ भी करोगे ना, तो आप निकाल लोगे पेपर। ये मेरा पर्सनल एक्सपीरियंस है, मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूं। हाँ चलिए नेक्स्ट, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, कौन सा फॉर्मूला लगाओगे? माध्य दे रखा है, माध्यिका दे रखी है, बहुलक निकालना है। फॉर्मूला याद है, भूल गए हो, भूल गए हो कोई बात नहीं, याद है तो जरूर कमेंट में लिखें।
देखो एक फॉर्मूला होता है, याद करो, मॉड बराबर, बहुलक कहते हैं मॉड को, है ना, मॉड बराबर होता है तीन गुणा माध्यिका माइनस दो गुणा माध्य, ठीक है। लिखो फॉर्मूले को अच्छे से लिखो। तो क्या मैं कह सकता हूं कि जो मॉड बराबर होगा वह क्या होगा, तीन गुणा माध्यिका 143.5 और दो गुणा माध्य 143। पता है आपको ये लगता होगा, मैं जो भी क्वेश्चन बनाकर लाया हूं ना आप लोगों के लिए, आपको ये इजी नहीं लगते होंगे, क्योंकि मैं वो डेटा लेकर आ रहा हूं जो पेपर में आजकल आ रहा है। थोड़ा सा डेटा अच्छा आता है, और आपने देखा होगा कोई भी क्वेश्चन टफ नहीं है, कोई भी क्वेश्चन ऐसा नहीं है जिस कंसेप्ट को आप जानते ना हो, लेकिन प्रॉब्लम कहां जाती है आपको, प्रॉब्लम आ जाती है केवल और केवल डेटा को मैनेज करने में, कैलकुलेशन में। तो हम वो धीरे धीरे सीखना शुरू कर रहे हैं, और आप ये नोटिस भी कर रहे होंगे जो छात्र समझते हैं इस चीज को। तो पांच तिया पंद्रह और पांच तिया पंद्रह, तीन तिया नौ और एक दस, दस चौदह तिया बयालीस और एक तैंतालीस, चार सौ तीस पॉइंट पांच माइनस दो सौ छियासी, तो पांच आ गया, ठीक है। और नौ में से छह गया तो तीन, ओह सॉरी, अच्छा पांच तो आ ही गया, दस में से चार आएगा, वन फोर्टी फोर पॉइंट फाइव। दोस्तों आप मुझे बताओ कैसा लग रहा है आप लोगों को पढ़कर, प्लीज catch the math आपकी उम्मीदों पर खरा उतरा है या नहीं उतरा है? हाँ, उम्मीदों पर खरा उतरना बहुत जरूरी है, आप प्लीज बताएं आप, है ना, क्योंकि ये यही फील मेरे को और भी मोटिवेट करेगा। देखो क्या होता है, बहुत आसान है, बहुत आसान है हल्के क्वेश्चन कराना। हल्के मतलब एग्जाम में ना आए या आए भी तो आते हो आपको पहले से ही, बहुत आसान है। लेकिन हर तरह की चीजें सोचकर बढ़िया बढ़िया क्वेश्चन लाना कि छोटे भी हों लेकिन काम के हैं, वही कला है और वही CTM आपको देता है। तो बस रेगुलर बने रहो और आप मस्त पढ़ाई करो, और फाउंडेशन सभी को ज्वाइन करना है ना। 599 में क्या जा रहा है भाई बताओ, लेकिन मुझे इतना पता है कि मैं आप लोगों के लिए बहुत कुछ कर जाऊंगा उसमें। 2023 में कम से कम railway की एक लाख वैकेंसीज आने वाली हैं, अनुमान बता रहा हूं।
दो हजार चौवालीस ग्राम 7.3 किलोग्राम का कितना प्रतिशत है? दो हजार चौवालीस ग्राम 7.3 किलोग्राम का, इसको मैंने ग्राम में बदल दिया, कितना प्रतिशत है? ऐसे करना है। तो दो जीरो से दो जीरो चली गई, एक से ये खत्म हो गया, तो x बराबर कितना आ रहा है? दो हजार चौवालीस बटे तिहत्तर। अब मुझे एक चीज बताओ आप, तीन के पाड़े में चार कब आता है? सर आठ बार जाता है तब आता है। तीन के पाड़े में चार कब आता है? आठ बार जाता है तब, तीन अट्ठे चौबीस वाला। और सात के पाड़े में अगर ये दोगे तो तीन बार नहीं जाएगा पूरा पूरा, यानी कि दो बार रह जाएगा। बी कैसा लग रहा है? यही है क्वालिटी। और आप इस क्वालिटी को डेली ग्यारह बजे आओगे, प्रॉमिस करो, सच बताना, जो बच्चा दिल से मेहनत करना चाहता है मेरे साथ वो कौन है? मैं कुछ नहीं कहूंगा, मैं उसका नाम बस दिमाग में रखूंगा, मैं कुछ भी नहीं कहूंगा। और यस और नो बाकायदा लिखना कि सर हम मेहनत करना चाहते हैं और हम एग्जाम क्रैक करना चाहते हैं इस साल। मैं आप लोगों से बस यस चाहता हूं कि कौन कौन वाकई में रेगुलर मेहनत करना चाहता है, उससे यार मेरे को अलग तरीका का सपोर्ट मिलेगा, जहां मैं उन बच्चों की जिंदगी बनाने के लिए कुछ भी कर गुजरूंगा, ये बात ध्यान रखना, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, ये लीजिए, करिए, तसल्ली से करिए। तो आज ये संकल्प ले लो कि आप ये वाली क्लास फ्री वाली रेगुलर लेने वाले हो। हाँ, पेड की मैं जबरदस्ती नहीं करूंगा, जो कि पाँच सौ निन्यानवे में एक साल के लिए है। आपको बहुत बड़ा अमाउंट लगता होगा फाइव नाइन्टी नाइन, लेकिन एलकेजी की ट्यूशन फी हो जाएगी, इतना मुझे पता है, और आप मैनेज कर सकते हैं। अगर आप वो भी ले रहे हैं, जैसे कि मेरा जो बैच अभी पाँच तारीख से शुरू हो रहा है, और वो अभी अभी ले लोगे तो ही पाँच सौ निन्यानवे का पड़ेगा। हाँ, तो आ, वो वो अल्टीमेट चीज होने वाली है। आप सभी को मेरे हिसाब से सजेस्ट कर रहा हूं, बाकी फिर आपकी मर्जी है। एक बच्चा कह रहा है सर आप बहुत बोल रहे हो, डियर ना बोलूं तो फिर मेरे मन में वो चीजें रह जाएंगी। कई बार क्या होता है जब इंसान बोलता नहीं है तो अंदर ही अंदर घुटता रहता है, तो मैं इसलिए बोलता हूं, आप लोगों से ही बोल रहा हूं मैं इतना, वरना मैं किसी से नहीं बोलता इतना, ठीक है। Sine theta upon cos theta, और टेन थीटा यही होता है। तो क्या मैं इसको तीन बटे पांच डायरेक्टली लिख दूं? हाँ, तो वन प्लस तीन बटे पांच और इसको कॉट थीटा को क्या लिख सकता हूं, पांच बटे तीन, तो पांच और तीन आठ बटे पांच इंटू तीन माइनस टू, तीन ऊपर आ गया नीचे माइनस टू, तो माइनस में आएगा माइनस का बारह बटे पांच, बी ऑप्शन। चलिए नेक्स्ट, कुछ भी नहीं होता भाई, sine theta upon cos theta करना है तो रूट चौंतीस तो कट गया अपने आप, तो टेन थीटा ये आ गया, तो टेन थीटा रख दिया, कॉट थीटा उल्टा हो जाता है। अगला, ये अगर आप रेगुलर एक दिन मतलब रेगुलर PRACTICE करने लग गए ना catch the math की, तो मैं आपको ये विश्वास दिलाता हूं कि पूरे दिन अगर आप मैथ ना कब ना भी करो, जो मैं आपको पेड कोर्स में पढ़ा हूं उसकी PRACTICE करो केवल, तो बस हो जाएगा काम। बस ये मेरा प्रॉमिस है आपसे। तो उसके बाद आप, आप बस इसलिए सुबह सुबह फ्री कर दूंगा आपको मैथ से मैं, शाम तक फिर आप अदर सब्जेक्ट्स पर ध्यान दो, और फिर रात को मैं एक रिपोर्ट लूंगा आपसे कि भाई क्या चल रहा है, बस। और ऐसे हम कंटिन्यूस करते चले गए ना, छह महीने भी हमने ये काम कर लिया, आप नहीं रुकने वाले हो इस साल, आप ले जाओगे सिलेक्शन। देखिए A cube minus B cube दे रखा है, तो हम जानते हैं सर ए माइनस बी का होल क्यूब अगर मैं कर रहा हूं तो वो होता है ए क्यूब माइनस का बी क्यूब माइनस का three A B into A minus का बी। यही फॉर्मूला काम का है यहां पर। ए माइनस बी तो मेरे पास है ही नहीं, मैंने कहा है कैसे, A square minus B square बराबर पच्चीस है, तो ए प्लस बी की वैल्यू पांच है, तो यार ये कैसे पॉसिबल है? तो ये ऐसे पॉसिबल है भाई जब ए प्लस बी बराबर भी पांच है और ए माइनस के बी बराबर भी पांच है, तो ये तभी संभव है जब ए बराबर पांच हो और बी बराबर जीरो हो। तो बी बराबर अगर जीरो है तो आंसर केवल पच्चीस ही आएगा, कुछ सॉल्व करने की जरूरत ही नहीं है। तो इतना फॉर्मूला वॉर्मूला लगाने की कोई जरूरत है क्या आपको? नहीं है। जिनका एक सौ पच्चीस आ रहा है वो थोड़े से गलत जा रहे हैं, और मेरे हिसाब से आंसर इसका ये बनेगा, और आप लोगों के हिसाब से एक सौ पच्चीस आ रहा है, तो थोड़ा सा आप एक बार चेक करें कि आप क्या गलती कर रहे हैं, क्योंकि पॉसिबल नहीं है अगर आप ए प्लस बी की देख रहे हैं बात तो। हम्म और एक सौ पच्चीस आप दे रहे हैं, आप, अच्छी बात है, ये भी ये भी बात मान्य है आपकी, बट ये क्वेश्चन गलत है फिर तो, इसका मतलब क्वेश्चन ही गलत है, क्योंकि आप अगर सेटिस्फाई कराना चाहेंगे ना कि ए बराबर पच्चीस नहीं हो पा रहा है यार, हाँ ए बराबर पांच सेटिस्फाई भी नहीं हो पा रहा है, यहां पर हो रहा है, यहां पर भी हो रहा है, वहां नहीं हो रहा है, तो ये गड़बड़ है, क्वेश्चन में ही गड़बड़ है, क्वेश्चन गलत है।
क्यों गलत है बताऊं? क्योंकि ए स्क्वायर माइनस का बी स्क्वायर बराबर A plus B into A minus B है। तो दो तरीके कैसे हो सकते हैं यार, आप मुझे ये बताओ। जैसे कि ए प्लस बी आपको पांच दे रखा है तो ए माइनस बी भी तो आपका पांच ही होगा, तो ए माइनस बी और ए प्लस बी, तो अब आप कैलकुलेट कर लो ना चाहे, तो आपका जो ए आ रहा है वो पांच आ रहा है, बी आ रहा है वो जीरो आ रहा है। आप अगर वो वहां रखोगे भी तो गड़बड़ हो जाएगी ना, इसलिए दूसरे तरीके से जा रहे हो तो 125 ही आएगा, वो आप सही कह रहे हो, उस सही का भी सही जवाब देता हूं। देखो आप लगा रहे हो क्या, ए माइनस बी का होल क्यूब आप लगा सकते हो, या A cube minus B cube सब दे रखा है, ए माइनस बी भी आ जाएगा, तो A cube minus B cube क्या हो जाएगा, ए माइनस का बी, ए स्क्वायर प्लस का ए बी प्लस का बी स्क्वायर। आप लोगों ने ये किया है ना, हम्म सर यही तो किया है हमने। ये आपने लिख दिया 625 और ए माइनस बी की वैल्यू 5 आ गई, इसका आंसर आ गया 125। लेकिन मैंने गड़बड़ आपको बता दी है, बाकी आप सब समझदार, ठीक है। सर आरपीएफ कांस्टेबल यही है हिमांशु, इसी से कवर होगा। सर एसएससी सीजीएल 599 पेड बैच में सही है क्या? संदीप वो आप सभी के लिए ले सकते हो कोर्स, है ना। नाम मैंने लिखा है railway exams and others, others में सब आ गए। मैं जयपुर से क्लास ले रहा हूं दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा आप, बढ़िया क्वेश्चन है। देखिए एक समबाहु त्रिभुज के बारे में बात की गई है आपसे, इसका आंसर जरूर देना आप, कमेंट भर भर के देना भाई। देखो आपको यहां से सिखाऊंगा मैं कि एक त्रिभुज अगर एक समबाहु है और पी क्यू आर क्या है, इसकी तीनों भुजाओं के मध्य बिंदु हैं। जैसे कि मैंने एक समबाहु त्रिभुज बनाया और मैंने क्या किया, पी क्यू आर बनाया जिसकी इसकी तीनों भुजाओं के मध्य बिंदु हैं। जैसे कि देखो ये रहा। तो आप जब भी मध्य बिंदु से मध्य बिंदु से मध्य बिंदु से मध्य बिंदु मिलाते हो ना, तो ये चार ट्राइंगलों में बट गया। जैसे कि ये ए है, ये बी है और ये सी है। ए बी आपका ये पी है, बी सी आपका क्यू है और ये आर है। त्रिभुज की भुजा चार सेंटीमीटर दे रखी हो, कोई बात नहीं, आपको इसका क्षेत्रफल निकालना है। तो आपको मैं बता दूं, अगर मध्य बिंदुओं से मिलाओगे, मिड पॉइंट से मिलाओगे, तो जो क्षेत्रफल हो जाएगा वो पूरे त्रिभुज का एक चौथाई हो जाएगा, छोटे वाला। तो आप जानते हैं पूरे ट्राइंगल एबीसी का एरिया कितना है, रूट थ्री ए स्क्वायर यानी कि सोलह, क्योंकि चार है ना भुजा की लंबाई, तो तो चार रूट तीन है, चार रूट तीन पूरे त्रिभुज का है, तो इसका कितना हो जाएगा, केवल और केवल रूट तीन सी। अच्छा लग रहा है, हाँ मैं मैं भी तो वही कह रहा था सर, आरआरबी जेई के पीवाईक्यू करा दीजिए ना। प्रशांत तुम टेंशन क्यों लेते हो, फिर वही वाली बात करते हो। मैं हूं ना भाई, सब आ जाएगा इस PRACTICE में, और जो फाउंडेशन हो रहा है ना उसमें सब कवर हो जाएगा, वो बनाया उसी हिसाब से गया है वो। शुरू तो करो यार, आप शुरू से पहले खत्म होने की कोशिश करवाते हो, डिटेल में समझाएंगे पूरा। और ये चीज क्लियर है ना आप लोगों को? हाँ, क्योंकि ये मध्य बिंदु है, तो मध्य बिंदु होता है ना, और मध्य बिंदु को मिलाकर कोई ट्राइंगल बनता है तो वो पूरे ट्राइंगल का एक चौथाई एरिया बना देता है। अगर मैं यहां पूछूं परिमाप की बात करता तो, तो परिमाप क्या होता छोटे ट्राइंगल का? मैं पूछता कि ट्राइंगल पी क्यू आर का परिमाप बताओ, तो वह एक बटे दो होता ट्राइंगल ए बी सी के परिमाप का। परिमाप का परिमाप आधा होता है, लेकिन अच्छा क्वेश्चन है। फाउंडेशन में पहले होगा simplification, then arithmetic, then advance math, तभी सही रहता है, सारे एग्जाम कवर हो जाएंगे। नेक्स्ट करिए। 25 मीटर ऊंचे एक चट्टान के शीर्ष से एक मीनार के शीर्ष के उन्नयन कोण को मीनार के आधार के अवनमन कोण के बराबर पाया गया। ये गजब का प्रश्न है, पता है? हाँ, जैसे कि क्या होता है, 25 मीटर ऊंचे एक चट्टान, ये चट्टान है, 25 मीटर ऊंचा है, ये अपना धरातल हो गया, ठीक है। बोला क्या गया है कि एक आ, मीनार के शीर्ष से, मीनार के शीर्ष के उन्नयन कोण को मीनार के आधार के अवनमन कोण के बराबर पाया गया। ये बढ़िया है, दोनों तरफ बराबर है, दोनों कोण बराबर है, तो कंडीशन आप समझ जाइए।
उन्नयन कोण और अवनमन कोण दोनों बराबर हैं। अगर ये चीज बराबर होती है ना, देखिए अब बराबर कोण है हमें नहीं पता क्या है, 25 मीटर ऊंचे एक चट्टान के बराबर है, तो मैं ये कह सकता हूं मीनार का निकालना है, ये 25 मीटर है, ये एंगल भी बराबर है, ये एंगल भी बराबर है, ये 90 माइनस थीटा हो जाएगा, तो ये थीटा हो जाएगा। आप मुझे बताइए, अगर हम इस ट्राइंगल की बात कर रहे हैं तो ये समांतर हो गया, ये थीटा और ये थीटा वैसे भी बराबर है, ठीक है, ये 25 है तो ये भी 25 हो जाएगा। इस वाले ट्राइंगल में ये भी 25 हो जाएगा, तो मीनार पूरी कितनी हो जाएगी, 50 की। फिफ्टी फिफ्टी, मजा आ रहा है भाई, हाँ या ना में जवाब दे दो। हाँ, राइट एंगल ट्राइंगल लगा दिया दोनों तरफ, एंगल बराबर है ना। आप नामकरण से बता देता हूँ आपको, आपको समझ में नहीं आ रहा ना किसी बच्चे को, तो देखो ये ए मैंने मान लिया, ये बी मैंने मान लिया, ये सी मैंने मान लिया, ये डी मैंने मान लिया। अगर मैं बोल रहा हूँ टेन थीटा, तो टेन थीटा अगर मैं ऊपर वाले ट्राइंगल में लगा रहा हूँ तो ऊपर वाला ट्राइंगल क्या हो जाएगा, बी सी बटे ए सी, कोई दिक्कत नहीं। नीचे वाले ट्राइंगल में लगा रहा हूं तो टेन थीटा बराबर क्या हो जाएगा, सी डी बटे ए सी। तो आप मुझे बताओ कि टेन थीटा टेन थीटा बराबर है ना, और हमारे पास सी डी की वैल्यू 25 है और ए सी से ए सी कट जाएगा तो बी सी बराबर भी तो 25 हो जाएगा, तो इसलिए 50 आ गया। सर मैं मैथ में थोड़ी वीक हूँ, फाउंडेशन बैच में मुझे railway निकालना है। Dear Anjali please trust me, मैं और कुछ नहीं कहूँगा। एक्चुअल में क्या होता है, हेजिटेशन हर बच्चे को होती है, सौ रुपये भी आप डालो तो क्यों डालो, लेकिन एक तो मैं आपके सामने हूँ, रेगुलर हूँ। जब इंसान को कुछ खुद को प्रूफ करना हो ना, जैसे कि मैं हूँ, मैंने एक अफोर्डेबल एजुकेशन का बहुत दिनों से सोचा था, नहीं कर पा रहा था किसी कारणवश, और आज मैं कर पा रहा हूँ, तो मुझे उस चीज़ में भी अफसोस होता है कि आप लोगों को इस चीज़ का भी भरोसा नहीं है। अगर मैं इसी बैच की प्राइस दो हज़ार रुपये रखता तो शायद आप लोगों को पचास परसेंट के डिस्काउंट के साथ बेचता तो भी आप खुशी खुशी ले लेते। मैंने शुरू से सोचा कि मैं इसकी प्राइस फाइव नाइन्टी नाइन रखूं जिससे मेरा हर एक बच्चा पढ़ सके। हालांकि बहुत मेहनत लगेगी, फाइव नाइन्टी नाइन कहाँ खत्म हो जाएंगे पता भी नहीं चलेगा, क्योंकि बहुत कम पैसा है फाइव नाइन्टी नाइन मेरे लिए नहीं, नॉर्मल देखा जाए तो एक ट्यूशन फीस भी नहीं होती है किसी बच्चे की। आप अगर अगर आप थोड़े से भी इंग्लिश मीडियम स्टूडेंट होंगे या फिर गांव में आसपास किसी बच्चे को आजकल एजुकेशन भी दे रहे होंगे ना, स्कूलों में पाँच सौ रुपये ट्यूशन फी ले लेते हैं यार एक महीने की, ये आप जानते हैं।
ठीक है, तो वही वाली बात है। तो मैं यही कहूंगा कि मैंने पहले ही दिन आपको लिए बता दिया कि भाई आपको ज्वाइन करना है, आप मस्त करो, पढ़ाई मैं करवाऊंगा, आप आनंद उठाओ बस। ये लो, ये लीजिए, स्पीड गेन हो जाएगी हिमांशु, बस कंसिस्टेंटली मेहनत करते रहना। देखिए एक टंकी की क्षमता, क्षमता मतलब होती है कैपेसिटी, कैपेसिटी मतलब आयतन और उसका अभ्यास। तो टंकी बेलनाकार है तो ये कितना होगा, पाई आर स्क्वायर एच, जो कि कितना दे रखा है छह वन छह जीरो। आधार का व्यास दे रखा है अट्ठाईस, तो रेडियस हो जाएगी चौदह। रेडियस अगर चौदह हो जाएगी तो पाई आर स्क्वायर हो जाएगा छह सौ सोलह। ऊंचाई निकालने में मेरे को कुछ नहीं जा रहा क्योंकि मैंने आपको चार्ट सिखाई हुई है पूरी, तो एच बराबर दस आ गया आपका आंसर। तो गहराई कितनी आ गई, दस आ गई, ए ऑप्शन। चलिए, यूट्यूब पर जो सीजीएल की चल रही है वो PRACTICE चल रही है रात को नौ बजे, आप उसे भी ले ना, जो सीजीएल के छात्र हैं। और आपको पता भी लग रहा होगा कि sahil sir जो बोलते हैं वो करके दिखाते हैं। Catch the math मेरा अल्टीमेटली मेरे दिल के बहुत करीब रहा है सालों से, तीन से चार, चार, चार साल से। तो वही आपके सामने सेगमेंट है और वही वो कर भी रहा है। अभी भी आप जब कर रहे होंगे तो आपको क्वेश्चन में मजा आ रहा होगा, और मैं आपसे ये बाद में चाहूंगा अभी कमेंट में कि कैसा लग रहा है। आप रेगुलर रहना, बस क्वेश्चन करो। पांच तारीख की सुबह नौ बजे क्लास शुरू हो जाएगी, अभी ले लो। आइए, बहत्तर लीटर गुलाब का दूध है। गुलाब का दूध समझते हो? गुलाब मतलब वो रोबजा दूध। इतने इस मिल्क क्या भाव में मिल रहा है? तेरह पॉइंट पांच रुपए प्रति लीटर। और पानी आपको पता है, वाटर जो होता है वाटर फ्री का होता है, तो आपसे बोला जा रहा है कि बारह रुपए लीटर हो जाती है उसका। तो मैंने इसमें से घटाया, डेढ़ हो गया और ये हो गया बारह, तो पॉइंट हटाया जीरो, आठ अनुपात एक, यानी कि मिल्क और वाटर का अनुपात आठ अनुपात एक है। बहत्तर लीटर में हम कह सकते हैं कि नौ रेशो बराबर बहत्तर लीटर गुलाब का दूध है, यानी कि एक रेशो बराबर आठ। तो आपसे बोला क्या जा रहा है, कितना पानी, आठ लीटर मिला दो भैया।
पंद्रह अट्ठे एक सौ बीस ही तो आ रहा है। कीमत घटकर बारह रुपये हो जाती है। हमारे हिसाब से तो हम सही कर रहे हैं, बच्चों के हिसाब से हम गलत कर रहे दिखते हैं, है ना। आठ आएगा आंसर। नौ क्यों दे रहे हो भाई? नौ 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 क्यों? इसमें कितना मुफ्त मिलाया जाए? आठ आएगा। आठ लीटर ये होगा और चौंसठ लीटर ये होगा, तब जाके तो बहत्तर लीटर का बनेगा। हाँ आठ आएगा आंसर। गलती क्यों कर दी भाई तुमने? अपने आंसर पर टिके रहो भैया। बताओ, गलती भी कर रहे हैं। अच्छा ये हो सकता है, गलती तो तुम नहीं कर रहे हो, गलती हमने की है। हम्म ये जो दूध है ना, ये दूध का रेश, दूध है, ये दूध आठ रेशो बराबर ये बहत्तर है, तो एक बराबर नौ हो जाएगा। ये जो दूध है ना, ये वाला जो हिस्सा है ये बहत्तर लीटर है, ये ही गुलाब का दूध है पहले से ही है। हम्म A contain seventy two rose milk, हाँ ये वाला हिस्सा ही तो है ये, ठीक है, नौ ही आएगा आंसर। ठीक है भाई आप सभी का नौ ही आएगा, क्योंकि वो ये जो ये जो मिल्क है ना, ये वो है, क्योंकि तेरह पॉइंट पांच के रेस्पेक्ट में दे रखा है। देखो ओवरऑल नहीं है, अगर यहां बोलता ना कि ओवरऑल है तब हम बांटते। चलिए अगला करो, नेक्स्ट। फ्रैक्शन में कन्वर्ट करिए। आपको पीवाईक्यू फॉर्म पता है ना, इस इस पूरे परिवार में इस इन दोनों को जायदाद मिली, इसको नहीं मिली। ये रूस गया, उसने कहा कि मैं घर छोड़ रहा हूं, पांच घर छोड़ के चला गया। जिसको जायदाद मिलती है उसका नौ, जिसको नहीं मिलती है उसका जीरो, माइनस तीन सौ पच्चीस में से फिर तीन घटाया आपने, नाइन नाइन जीरो। उसी प्रकार दो सौ चौबीस में से फिर दो घटाया आपने और नीचे नाइन नाइन जीरो। देखिएगा आप, तो 522, 222 जोड़ दिया, 744 में से 322 घटा दिया, 422, 422 बटे 990, एक ही ऑप्शन है बी। कर पा रहे हो? उसका 9 आंसर आएगा, सही कह रहे थे आप। अगला करिए, अंतिम प्रश्न है। क्वेश्चन को मैं पढ़कर सिखाता हूं कि नीचे दिया गया बार ग्राफ 2014 से लेकर 18 तक के दौरान विभिन्न वर्षों में सब्सक्रिप्शन सर्विस मोबाइल एप्लीकेशन द्वारा जारी वेब सीरीज की संख्या को दर्शाता है। इतनी वेब सीरीज हैं, इतनी वेब सीरीज हैं, ऐसे 2015 से 18 तक सब्सक्रिप्शन सर्विस मोबाइल एप्लीकेशन द्वारा जारी की गई वेब सीरीज की औसत संख्या बताओ। 15 से 18 तक इनका एवरेज निकालना है बस। तो 4 और 2 6 और 5 11 और 7 18, 6 और 4 10 और 4 14 और 3 17, बटे बटे 1 2 3 4, तो 4 चौके 16, 4 चौके सोलह पॉइंट पाँच, फोर्टी फोर पॉइंट फाइव। चलिए, ये था आज का आपका प्यारा सा कैच। सर 990 कैसे लिया? 990 ही तो आता है, जिसको जायदाद मिलती है, जैसे दो अंक हैं जिनके ऊपर छतरी लगी हुई है उनका तो 9 9, और जिसको कुछ नहीं मिला उसका 0। यही तो कॉन्सेप्ट है, है ना? ठीक है, चलिए मेरे दोस्तों, कृपया करके मुझे बताएं सेशन आप लोगों को कैसा लगा, सभी स्टूडेंट्स को, सभी स्टूडेंट्स को आप मुझसे ये प्रॉमिस करें सर हम रेगुलर आने वाले हैं, रेगुलर इस सेशन को एंजॉय करने वाले हैं। ये तो पहला सेशन था आज catch The Math का, अल्टीमेट सेशन था ये, और आगे भी इसी तरह के खूबसूरत सेशन होंगे। आपके कोई भी सजेशन होते हैं तो मैं बिल्कुल लेने वाला हूं, है ना। आप लोगों को मेरा कहना मानना है, अगर आप चैप्टर वाइज तरीके से पूरी गणित को अच्छे से पढ़ना चाहते हैं, आप कोई भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, मेरा विश्वास करना, मैं बेस्ट पढ़ाऊंगा, इतना मैं वादा कर सकता हूं। आगे मेरे से आप बोलवाने की कोई और कोशिश मत करना, क्योंकि मैं एक बार बोलूं, बार बार बोलूं, मेरे को फिर वो आती है, अजीब सा लगता है। ये बहुत तरीके से आपको लेना है कोर्स, अभी लेना है, ये बाद में नहीं लेना, अभी लेना है, और बाद में ये महंगा हो जाएगा बस। कितना? 799। तो आप अपना नुकसान क्यों कर रहे हो 200 रुपए का? मत करो भाई। मैं तो अभी आपको अफोर्डेबल देना चाहता हूं, बार बार आपसे नहीं कहूंगा। अच्छा पढ़ना है, इससे बेस्ट कुछ हो नहीं सकता। एक साल की वैलिडिटी मिल रही है आपको, 1.5 घंटे बैच पढ़ेंगे अपन सुबह, पांच तारीख से शुरू हो जाएगा। अभी लेना है, आज अपनी एक कॉपी खरीद लाना, आप नोटबुक खरीद लाना, नई कॉपी खरीद लाना, नई कॉपी से पढ़ना शुरू करेंगे। जितने भी एग्जाम है, ALP, RPF, TTE, group D, NTPC, others, others में जितने भी एग्जाम्स हैं सारे आ गए। कैरियर विल पर जाकर अभी एनरोल कर लो, मिल रहा है वहां पर, है ना, अभी ले लोगे। ये जीके की बुक है, आप लोगों के होनी चाहिए आपके पास ये, अगर आप तैयारी कर रहे हो। मैथ की ये बुक मेरी लॉन्च हो रही है जल्दी, railway के प्रोस्पेक्टिव से अभी लाऊंगा इसको, अभी थोड़े दिन में लॉन्च करूंगा। ये फ्लिपकार्ट और अमेजोन पर ये जीके की बुक मिल रही है, आप इससे पूरी जीके पढ़ सकते हैं पॉइंटर्स में। Telegram math by Sahil sir है, ठीक है, इसको ज्वाइन कर लो। इसकी जो पीडीएफ है ना अपनी Catch The Math की जो रेगुलर पीडीएफ है वो टेलीग्राम पर ही मिलेगी आपको, वहीं से ही जो भी क्वेश्चन आपसे नहीं बनता वो आप देख लेना एक बार, ठीक है, हाँ ठीक है ना डियर। और अनाउंसमेंट आपको मैंने railway की और एसएससी की फ्री क्लासेस का किया ही है। आप क्या अपने प्यारे चैनल को सपोर्ट करेंगे एज ए लाइक, कमेंट आप करिए कि कैसा लगा आपको Catch The Math. सब्सक्राइब जब आप करते हैं तो आप लोगों को बेल आइकन भी दबा लेना है, जिससे कि कल आप आए ग्यारह बजे तो नोटिफिकेशन आपको आए। ये शेयर का बटन है, इससे आप शेयर करें अपने दोस्तों तक, ठीक है। मैं यही उम्मीद करूंगा आपसे, और मैं मेहनत करने में कसर नहीं छोड़ूंगा। जो एसएससी के छात्र हैं रात को नौ बजे जुड़े मेरे साथ, रात को रेगुलर क्लास होती है। फाउंडेशन बैच में जो तैयारी है वो सिलेक्शन वाली है, ये पूरा सिलेबस है। कई बच्चे डाउट था ना जिनको कि क्या क्या होगा, सिंप्लीफिकेशन से शुरू होगा, सारी चीजें देख लो, कुछ रहा तो नहीं मेरे को बता देना। Percentage, Venn diagram, profit loss, simple interest, compound interest, ratio proportion, mixture alligation, partnership, age, average, number system. और बोर्ड पर क्लास होगी, है ना, डिविजिबिलिटी सारी चीजें हो गई, और time LCM, time and work, pipe and cistern, time speed distance, race, algebra, mensuration, geometry, ठीक है, trigonometry, height and distance, coordinate, elementary statistics सब आ गए, सारी चीजें, डीआई आ गई सारी, प्रोबेबिलिटी और परमुटेशन कॉम्बिनेशन, पूरा बैच हो गया एक तरीके से, ठीक है। सर कोर्स एक ईयर में कंप्लीट होगा? कोर्स की वैलिडिटी एक ईयर है, यानी कि एक ईयर तक आप वीडियो देख सकते हैं, है ना। हाँ, डेढ़ घंटे रेगुलर क्लास होगी भाई, मेहनत पूरी करानी पड़ेगी इसमें, ठीक है। कैरियर will पर ये बैच मिल रहा है आपको पांच अप्रैल सात बजे से पहले पहले आप ले लेना, अभी ले लो, मैं तो यही कहूंगा। फाइव नाइनटी नाइन का अभी मिल रहा है, बाद में फिर बहुत ज्यादा लोड आ जाए क्या पता, ठीक है। फिर सेवन मिलेगा तो सही, सेवेंटी नाइनटी नाइन में मिलेगा, लेकिन यार पहले दिन से जुड़ो, मैं तो पहले दिन नौ बजे देखना चाहता हूं आपको, तो अभी ले लेना जाके तुरंत ही, ठीक है। लिंक मैं नीचे डाल दूंगा। थैंक्स डियर स्टूडेंट क्लास में आने के लिए, मुझे सपोर्ट करते रहिए और प्यार देते रहिए, ठीक है। चैनल को सब्सक्राइब करिए। मिलते हैं आपसे अगले सेशन में रात को नौ बजे। आप सब अपना ध्यान रखना। मैं कभी भी CTM यार लगातार चलता रहेगा। आप लोगों को CTM कैसा लगा मुझे बताएं, ठीक है, और मैं जान लगा दूंगा। और अगर आपकी कोई भी सजेशन हो तो प्लीज कमेंट में जरूर लिखें। Take care, all the best, love you all.
अच्छे अच्छे से पढ़ाई करें। अब आपके आज का पूरे, आपके पूरे दिन का मैथ का कोटा पूरा हो गया है। अब आप जीके पढ़ लो, रीजनिंग की PRACTICE कर लो, इंग्लिश पढ़ लो या हिंदी पढ़ लो, ठीक है। अब आपको बाकी काम में दिमाग लगाओ, मैंने अभी यहां से आपको फ्री कर दिया है। और जो क्वेश्चन नहीं हुआ उसे रात को PRACTICE करना हो, जिसमें से इस क्लास में से जो क्वेश्चन आपसे नहीं बना हो ना, उसे एक बार रात को करके देखना, ठीक है। सही है ना तरीका ये? चलिए, all the best, bye bye.